हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंकुर बबेले आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains Hindi पर। Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो हिंदी माध्यम की कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12वीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। मैग्नेट ब्रेन्स मतलब है फ्री एजुकेशन, मतलब कि आपको यहां पर किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना होता है, ना ही कोई सब्सक्रिप्शन परचेज करना होता है। आपको सभी वीडियोस मिलते हैं यहां बिल्कुल मुफ्त, वो भी क्वालिटी कंटेंट और क्वालिटी टीचर्स के साथ। चलिए बात करते हैं कि हम आज इस Video में क्या पढ़ेंगे। तो हमारा आज का Video होने वाला है कंप्लीट Chapter रिवीजन को लेके, मतलब कि हम इसमें आप आज एक पूरे Chapter को कंप्लीट करने वाले हैं। तो हमारा Chapter कौन सा होने वाला है, तो Chapter होगा आपका कक्षा नौवीं के इतिहास का Chapter नंबर 4, मतलब कि वन्य समाज और उपनिवेशवाद। इस Chapter का हम आज कंप्लीट Chapter रिवीजन करने वाले हैं। तो रिवीजन स्टार्ट करने के पहले हम ये देख लें कि भाई हम कौन-कौन से टॉपिक इसमें कवर करेंगे, है ना। तो सारे टॉपिक्स को हम इसमें देख लेते हैं क्या-क्या कवर करेंगे। तो इस, इस अध्याय के अंदर हम क्या पढ़ेंगे, तो इसमें आएगा भाई वनों का विनाश क्यों किया जा रहा है, जमीन की बेहतरी कैसे की जाए, लैंड टू बी इंप्रूव्ड कैसे होगी, पटरी पर स्लीपर, स्लीपर मतलब वो जो रेलवे वाले स्लीपर हैं वो पटरी पर स्लीपर, उसकी बात की गई है, बागान की बात की गई है, व्यावसायिक वानिकी की शुरुआत, है ना, जो हम आ, आपकी जो कमर्शियल फॉरेस्ट्री होती है उसके ऊपर बात करेंगे, कैसे अब पेड़ व्यवसाय के तरीके से लगाने लगे। फिर लोगों का जीवन कैसे प्रभावित हुआ, तो प्रभावित होने का मतलब क्या है, यहां पर कुछ कानून आ जाएंगे, है ना। जब व्यावसायिक वानिकी की शुरुआत होगी तो कुछ जंगल कानून आएंगे, उनसे लोगों का जीवन प्रभावित होगा। तो इसमें देखेंगे भाई लोगों का जीवन कैसे प्रभावित हुआ। फिर देखा जाएगा वनों के नियमों से खेती कैसे प्रभावित होती है, मतलब वन के नियम लगेंगे यहां पर, जब हमने देखा वन्य कानून आ जाएंगे तो उनसे वनों के नियमों से खेती कैसे प्रभावित होगी, जो हमारी झूम खेती, खेती होगी, घुमंतु खेती होगी, शिफ्टिंग एग्रीकल्चर होगा, उन सब पर कुछ पाबंदियां लगेंगी, कुछ बंदिशें लगेंगी, तो लोगों को परेशानियां होंगी। फिर बात करेंगे शिकार की आजादी की। शिकार मतलब एक शौकिया तौर पर होगा और एक अपना पेट पालने के लिए होगा, तो हम इसमें बात करेंगे। फिर होगी बात आपके नए व्यापार, नए रोजगार और नई सेवाओं की। वन विद्रोह, बस्तर के लोग और लोगों के भय, है ना, ये बातें भी हमें देखना है यहां पर कि वन के अंदर का विद्रोह हो जाना, बस्तर के लोगों के बारे में बात करना और लोगों के भय के बारे में भी हम बात करेंगे। इसके बाद हम चलेंगे जावा द्वीप की तरफ, मतलब इंडोनेशिया देश की तरफ, जो आज का इंडोनेशिया है उसी का एक द्वीप है जावा। तो हम जावा की तरफ चलेंगे तो जावा के जंगलों में बदलाव देखेंगे। फिर जावा के लकड़हारे, जो लकड़ी काटने वाले लोग हैं जावा के, उनके ऊपर बात होगी। वहां पर डच वैज्ञानिक खेती की बात भी करेंगे, जैसी खेत वैज्ञानिक खेती भारत में हो रही थी जिसको हम कमर्शियल फॉरेस्ट्री कह रहे थे, वैसे वहां पर साइंटिफिक फॉरेस्ट्री भी आ जाएगी। फिर एक व्यक्ति आएगा जिसको कहेंगे सामिन, तो सामिन की चुनौती पर भी बात करनी है, युद्ध और विनाश और वानिकी में नए बदलाव। ये सारे टॉपिक हम इस पूरे अपने कंप्लीट Chapter रिवीजन के अंदर एक ही Video में सारे कवर करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि परिचय की तरफ जाते हैं ना। तो हमारा जो Chapter है उस Chapter में कहा जा रहा है कि हम वन्य समाज के बारे में बात कर रहे हैं, है ना, वन्य समाज के बारे में बात कर रहे हैं।
तो वन्य समाज का मतलब क्या होगा कि इसका संबंध किससे होगा? इसका संबंध वन से होगा। और वन को हम कहते हैं क्या? जंगल। और जंगल में क्या होता है? जंगल में होते पेड़। और पेड़ आपको क्या देता है? मोटे तौर पर लकड़ी, है ना? क्या देता है? लकड़ी। इसके अलावा पेड़ आपको क्या देता है? फल देता है, जड़ी बूटियां देता है, छाया देता है, ये सारी चीजें तो देता ही देता है। लेकिन उस जमाने में अगर हम बात करें तो ये क्या देता है आपको? बड़े तौर पर लकड़ी देता है जो बड़ी दिखाई देती है। इसके अलावा फल, मसाले, दवाइयां, ये सारी चीजें वो देता है। तो वन्य समाज मतलब कि इस जंगलों में रहने वाले जो समाज होंगे उनके ऊपर थोड़ी सी चर्चा करेंगे। तो हमने अभी सिर्फ वन का कॉन्सेप्ट देखा, बाद में एक शब्द आ रहा है जिसको आप कहते हैं उपनिवेशवाद, है ना, उपनिवेशवाद। तो इस उपनिवेशवाद पर भी बात करनी पड़ेगी क्योंकि जंगलों के अंदर भी उनके कानून लगना स्टार्ट हो जाएंगे। तो जंगलों पर भी वो क्या करेंगे, अपना आधिपत्य स्थापित कर लेंगे, उनके कानून लग जाएंगे। तो वहां पर हम उसको देखेंगे कि जंगलों का उपनिवेशवाद मतलब जंगलों पर भी कब्जा हो गया है यहां पर, ठीक। तो अब जैसे ही हम ये चैप्टर स्टार्ट करते हैं उसके पहले आप क्या करें, आप अपने स्कूल में हैं, अपनी कोचिंग में हैं, अपने घर में हैं, कहीं भी बैठे हुए हैं तो नजर घुमाएं और नजर घुमाकर देखें अपने चारों तरफ और ये परखने की कोशिश करें, ये समझने की कोशिश करें कि क्या-क्या चीजें लकड़ी की बनी हुई हैं, है ना। जब आप देखेंगे गौर से तो आपको अंदाजा लगेगा कई सारी चीजें लकड़ी की बनी हैं, या तो लकड़ी से बनी है या जंगल के या पेड़ के किसी उत्पाद से बनी है। तो आप जब नजर घुमाएंगे तो कई सारी चीजें जब आप गौर करेंगे तो पाएंगे कि कई सारी चीजें तो यार जंगलों से ही आई हुई हैं, है ना। जब आप, आप कैसे पा पाएंगे, आपको गौर करना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा। मैं आपको एक उदाहरण बताता हूं। जैसे आप देखेंगे कि एक लाख होती है, कड़ा बनता है, है ना, कड़ा जो महिलाएं पहनती हैं, वो लाख कहां से आती? पेड़ का ही उत्पाद है। तो ये भी क्या हो गया, वन उत्पाद हो गया ना, या वृक्ष उत्पाद हो गया। पेड़ के उत्पाद से हमने गोंद इकट्ठी की, कुछ प्रोसेस करके उसको हार्ड किया और फिर उसका उपयोग किसमें करने लगे, कढ़ा बनाने में करने लगे। जब हमने नजरें घुमाई तो हमने देखा कि यार ये किताब का कागज किससे बना होगा, समझ में आया कि किताब का कागज पेड़ से बना है। पेड़ से लुगदी तैयार करते हैं और लुगदी से कागज तैयार करते हैं। जिस मेज पर, जिस कुर्सी पर बैठे थे वो भी लकड़ी की ही थी। हम अपने जिस दरवाजे से प्रवेश किए, जिस खिड़की से हम देख रहे हैं, वो भी ज्यादातर लकड़ी के बने हुए थे। हम जो रंग देखते हैं, जिन रंगों का उपयोग हम होली में करते हैं, जो रंग हमारी जिंदगी में रंग भरते हैं, उन रंगों पर जब गौर किया तो देखा कि ये रंग भी फूलों से बन रहे हैं और फूल पेड़ों से मिल रहे हैं और पेड़ कहां मिलते हैं, जंगलों में मिलते हैं। मतलब कि ये भी क्या है, आपका एक वन उत्पाद है। मसाले जो हमारे खाने को लजीज बनाते हैं, टेस्टी बनाते हैं, हम अति से ज्यादा मसालों के चक्कर में खाना खा जाते हैं। उनकी खुशबू है ना, मसाला जैसे ही डालते हैं खुशबू आती है, भूख बढ़ जाती है और दबा के खा लेते हैं और फिर पेट बड़ा कर लेते हैं, है ना। ये तो मजाक वाली बात हो गई, लेकिन मसाला क्या है, हमारे टेस्ट को भी बढ़ाता है, साथ में मसालों का उपयोग हम इसलिए भी करते हैं, ये होम रेमेडीज भी है, आपकी गृह की दवाइयां भी हैं, अगर इनको हम संतुलित मात्रा में उपयोग करते हैं तो ये दवाई में काम में भी आती है। अभी बताऊंगा मैं आपको कैसे, एक दो उदाहरण लेकर। तो मसालों के बारे में भी देखा तो ये कोई पेड़ की छाल है, कोई पेड़ का पत्ता है, कोई किसी का फल है, कोई किसी का फूल है, ये सब मसाले हैं। तो ये सब चीजें कहां मिलती हैं? पेड़ों से मिलती हैं, और पेड़ पुनः आपको जंगल में मिलेंगे, मतलब कि ये क्या हो जाएंगे, आपके वन उत्पाद ही हो जाएंगे। तो आपने जब गौर किया तो पाया कि हमारे इर्द गिर्द बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो वन उत्पाद या जंगलों से ही निकल कर आई हैं। मैं आपको इसकी चीज बता दूं कि जिससे कई सारे लोग बोलते हैं कि मसाले जो हैं आजकल हम इन मसालों का उपयोग थोड़ा सा गलत तरीके से करने लगे हैं ना, गलत तरीके से करने लगे आजकल, है ना, आजकल करने लगे, पहले नहीं करते थे। आजकल क्या करने लगे हैं, इसका उपयोग गलत तरीके से करने लगे। कैसा गलत? क्योंकि हम अति करने लगे हैं। क्या करने लगे? अति। बोले तीखा खाना तो ऐसे खाएं, ऐसा होता जाए तो बोले हम तीखा खाएंगे, है ना। तो हम अति करने लगे हैं, इस कारण से हर चीज, है ना, कहते भी है ना अति सर्वत्र वर्जित, तो अति क्या हो गई कि अति के कारण नुकसान होने लगा। आप मसाले जो है वो इसलिए बनाए गए थे कि जब आप अपने खाने में मिलाते हैं मसाले तो आपकी कोई दवाई अंदर जाती जाए, छोटी मोटी बीमारियां शरीर में होती रहती हैं और वो इनसे ठीक हो जाए। जैसे आप उदाहरण के तौर पर देखना, इस चीज को आप पहचान पा रहे होंगे, ये क्या है, इसको कहते हैं हल्दी। और आपके लगभग सभी खानों में हल्दी डलती है, ऐसा कोई खाना नहीं 90% भोजन जो है जिसमें हल्दी डलती है। और हल्दी के बारे में आप जानते हैं कि ये क्या है, अगर खाते हैं तब भी दवाई का काम करती है और लगाते हैं तब भी दवाई का काम करती है ना, आप जानते होंगे। तो वनों ने आपको इतनी इंपॉर्टेंट चीज दी है, है ना। ये भी क्या है आपकी पहले जंगल में होती होगी, अब खेती करना स्टार्ट कर दी। तो अब अब ज्यादा डाल लेंगे तो खाना हमारा थोड़ा सा खराब हो जाएगा, लेकिन कम मात्रा में डालेंगे तो ये क्या होता है, खाते हैं तो एंटीबायोटिक का काम करती है, लगाते हैं तो एंटीसेप्टिक का काम करती है। जैसे आप जैसे आप लोग सब्जी बनाते होंगे, कई सारे लोग बनाते होंगे सब्जी, सब्जी बनाते ही आप क्या डालते हैं, जीरा डाल देते हैं। जीरा क्या होता है, तासीर में ठंडा होता है ना, इसका नेचर कैसा ठंडा होता है। और हम खाना ज्यादातर गर्म खाते हैं या हम बहुत सारी उटपटांग चीजें खा लेते हैं तो ये नेचर में ठंडा होता है, तो इस कारण से जीरा डालते हैं। अब ये दिक्कत है कि यार ऐसा नहीं कि आप ठंडा ठंडा खा लें शरीर ठंडा हो जाए, तो फिर उस आपके मसाले में एक डलती है जिसको कहते हैं काली मिर्च। क्या होती है काली मिर्च? काली मिर्च का नेचर होता है कि ठंडे गर्म को बैलेंस करती है, मतलब कि अगर ठंडा ज्यादा है तो गर्म कर देगी, गर्म ज्यादा है तो ठंडा कर देगी। काले ये ठंडे गर्म का मतलब इसकी तासीर कैसी होती है, ठंडा और गर्म। तो मसालों की बात समझ में आई ना कि भैया अभी तो ये बदनाम हो गए मसाले, लेकिन मसालों का उपयोग बहुत अच्छे चीज के लिए किया गया था ताकि आपकी शारीरिक बैलेंस बना रहे, शारीरिक संतुलन बना रहे, पेट के अंदर का, बाहर का नहीं, अंदर का संतुलन बना रहे और साथ ही साथ खाना भी टेस्टी हो जाए। तो हमने नजर घुमाकर देखा कि मुंह से लेकर, मतलब खाने की चीज से लेकर बैठने की चीज, लेटने की चीज, पढ़ने की चीज, लगभग अधिकांश चीजें हमारी लकड़ी से बनी है या वन उत्पादों से बनी हुई है। हमने ये सब यहां पर पाया।
हमने देखा कि हम धूम्रपान भी कई सारे लोग करते हैं, उस धूम्रपान में बीड़ी का उपयोग करते हैं, वो बीड़ी भी इस तेंदू पत्ते से बनती है, है ना। ऐसे तेंदू पत्ता लिया और इस पर क्या करते हैं, तंबाकू रख दी और लपेट कर एक ऐसी बीड़ी यहां पर बना देते हैं, है ना। तो ये बीड़ी का उपयोग भी क्या है, बीड़ी भी कहां से बन रही है आपकी, आप देख पा रहे हैं कि भाई तेंदू पत्ता जंगल से लाना पड़ा है। गोंद जिसका पहले चिपकाने में उपयोग करते हैं, हम खाने में उपयोग करते हैं, हम गहनों के रूप में, लाख के रूप में भी इस गोंद का प्रयोग करते हैं। गोंद भी कहां से मिलती है, पेड़ से। शहद जिसको है ना, शहद जो नेचुरली या हम ये कहें प्राकृतिक तरीके से हम अपने चीज में मीठापन लाने के लिए शहद का उपयोग करते हैं, ये भी आपको पेड़ों पर ही लगी मिलेगी, मधुमक्खियों के द्वारा लगाई जाती है लेकिन पेड़ों पर मिलेगी। कॉफी, चाय, रबड़, ये सब चीजों जिनकी भी हम बात कर रहे हैं, ये सारी चीजें कहां है आपको सब जंगलों से मिलेंगी, सब पेड़ों से मिलेंगी। ऐसी कोई नहीं है कि आपको बस घर बैठे बैठे मिलेगी। हाँ, आज के जमाने में रेडी टू ईट का कॉन्सेप्ट हो गया है, मतलब चाय तैयार होकर आ गई पैकेट में, हम गर्म करके पी लेते हैं। कई सारे लोगों को तो पता ही नहीं होता है कि भैया चाय, उनको ये पता नहीं होता कि चाय पेड़ पर होती है कहां होती है, कईयों को नहीं पता। तो बड़े बड़े ऐसे हैं दुनिया में, ऐसे लोग हैं। एक जगह मैं बात कर रहा था कि यार हरी मिर्च बहुत, लाल मिर्च बहुत महंगी हो गई है, तो व्यक्ति क्या कहते हैं कि बोले यार हरी उगाते क्यों, डायरेक्ट लाल उगा। अब उनको कौन बताए कि हरी होती है फिर वो पककर लाल होती है। तो ऐसे भी आपको, आप दुनिया घूमेंगे ना तो आपको ऐसे भी उदाहरण देखने को कई सारे मिलेंगे, लोग ऐसे भी हैं यहां पर। अब देखिए चॉकलेट में इस्तेमाल होने वाला जो साल का तेल है, वो ये जो तेल है वो साल के बीजों से बनता है, जो टॉफियां हम खाते हैं। खाल से चमड़ा अलग करने में या चमड़ा बनाने में इस्तेमाल होने वाला चर्म शोधक जड़ी बूटियां ये भी कहां से मिलती हैं, आपको जंगलों से मिलेंगी। बांस, जलावन की लकड़ी, घास, कच्चा कोयला, पैकिंग में उपयोग होने वाली वस्तुएं, फल फूल, पशु पक्षी एवं ढेरों दूसरी चीजें आप जंगल से प्राप्त कर पाते हैं। इनकी गिनती नहीं है कितनी चीजें आपके जीवन में जंगल या वन उत्पाद या वृक्ष उत्पाद के रूप में आप उनको उपयोग करते हैं। मतलब पेड़ से कोई चीज आई है या डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हम उसका उपयोग कर रहे हैं। सबसे बड़ी चीज तो हम ऑक्सीजन ही उपयोग कर रहे हैं, ये भी आप मान के चलो, वो नहीं होती तो हम कुछ उपयोग करने लायक ही नहीं रहते। और वो ऑक्सीजन का बैलेंस कौन बना के रखता है, पेड़ पौधे ही। हम तो बिगाड़ने वाले लोग हैं, हम लोग तो बिगाड़ते हैं ना। अमेजन या पश्चिमी घाट के जंगलों में एक ही टुकड़े में, मतलब आप एक कोई सैंपल उठाएंगे, एक टुकड़ा उठाएंगे, वहां पर आपको लगभग 500 अलग-अलग प्रजाति के पेड़ पौधे देखने को मिल जाएंगे। तो ये विविधता है, आप देखें यहां पर विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे मिलेंगे। और ये विविधता क्यों मिल रही है कि हर एक जगह पर आपको लगभग सभी चीज मिल जाएगी। अगर आप ये माने कि भाई अमेजन में एक ही प्रकार का पेड़ मिलेगा और पश्चिमी घाट में एक ही प्रकार का मिलेगा, तो हम डिफरेंट टाइप की चीजों का उपयोग नहीं कर पाएंगे। तो विभिन्न प्रकार की चीजों का उपयोग तभी संभव है जब आपके पास विभिन्न प्रकार के पेड़ हों। तो ये क्या बता रहा है कि आपको एक छोटा सा इलाका देखते हैं आप तो 500 अलग अलग प्रजाति के पेड़ मिल जाते हैं, मतलब हमारे जंगलों में विविधता भी बहुत होने वाली है। विविधता जो है, जो ये बात की गई है विविधता की, विविधता क्या है, अलग अलग प्रजाति के जो वन है, है ना, अलग अलग प्रजाति के जो वन है, इनको ही हम विविधता कहते हैं।
यही विविधता है। तो ये विविधता क्या हो रही है? लुप्त होना स्टार्ट हो गई है। इसके पीछे कारण क्या है? औद्योगिकीकरण के दौर में ये विविधता बहुत तेजी से लुप्त होने लगी है। औद्योगिकीकरण क्यों जिम्मेदार है इसके लिए? क्योंकि उद्योगों के लिए या औद्योगिक इस्तेमाल के लिए जमीन को साफ किया जा रहा है। पहली चीज तो जमीन चाहिए है, तो जंगल काटकर वो जमीन साफ कर दी है उद्योग के इस्तेमाल के लिए, अब उद्योग लगा दिया गया है। या खेतीबाड़ी करने के लिए उस जमीन को साफ कर दिया गया है, या जानवर चराने के लिए उस जमीन को साफ कर दिया गया है, या घर का खाना पकाने के लिए उस जमीन को साफ कर दिया। फिर हमने क्या किया कि हमने उद्योग लगाया है, तो उस उद्योग में ईंधन के रूप में या कच्चे माल के रूप में जंगलों की चीजें, जैसे आपने मान लीजिए कागज की कोई फैक्ट्री लगाई है, है ना, आपने पेपर बनाने की कोई फैक्ट्री लगाई है, पेपर किससे बनता है? पेड़ से बनता है ना। तो आप क्या करेंगे, कच्चा माल क्या होगा, पेड़ आएगा कि नहीं आएगा? तो यहां पर आपने उद्योग लगाए और फिर उन उद्योगों में, कई सारे उद्योगों में कच्चे माल के रूप में वही जंगल की उत्पाद या जंगल भी हमारे कच्चे माल के रूप में उपयोग होता था। इस कारण से ये सभी कारण हैं जिन कारण से आपको क्या हो गया है कि हमारे जंगल घट रहे हैं या ये विविधताएं क्या हो रही हैं, लुप्त हो रही हैं। औद्योगिकीकरण में क्या होता है कि एक ही प्रकार के पेड़ पर फोकस करेंगे, जिसकी कीमत ज्यादा मिलेगी, जो उद्योगों में काम में आएगा उस पर ज्यादा जोर दिया जाएगा। तो लोग जो कम कीमत वाले हैं या जो कम काम में आ रहा है उसको क्यों उगाएंगे? तो इस कारण से क्या हो रही है, विविधता हमारी लुप्त हो रही है। 1750 से 1995 के बीच में लगभग एक सौ उनतालीस लाख वर्ग किलोमीटर के जंगल क्या कर दिए गए हैं, साफ कर दिए गए हैं। ये कुल क्षेत्रफल का कितना था, लगभग 9.3% हुआ करता था। इतने जंगल क्या किए गए हैं, साफ कर दिए गए हैं। इतने जंगल आपको देखने को नहीं मिलेंगे, उड़ा दिए गए हैं इनको। अब बात आती है कि यार ये जंगल साफ कर रहे हैं तो उन जंगलों का साफ करना मतलब क्या हो गया, जंगलों का नाश करना। तो हम सवाल पूछते हैं या हमारा टॉपिक हो जाता है वनों का विनाश क्यों, हम क्यों जंगलों का नाश कर रहे हैं, क्यों उनका विनाश कर रहे हैं। तो वन विनाश क्या है, वन विनाश का मतलब क्या है, वन का विलुप्त हो जाना है ना। वन का विलुप्त हो जाना ही क्या कहलाता है, वन का विलुप्त हो जाना ही क्या कहलाता है, वन का विलुप्त हो जाना कहलाता है वन विनाश। और ये वन विनाश जो है वो आज की समस्या नहीं है, हालांकि आज बहुत तेजी से होने लगा है। ये वन विनाश की समस्या जमाने से चली आ रही है, लेकिन आज के दौर में ये समस्या बहुत तेज हो जाती है क्योंकि जंगलों को बहुत तेजी से काटा जा रहा है। वन कैसे लुप्त होंगे, वन लुप्त होने के पीछे क्या है, आपने जंगलों की दशा ये कर दी, काट काट कैसे फेंक दिया यहां पर। इन कारण से क्या हो रहे हैं, जंगल लुप्त होना स्टार्ट हो। अब यहां पर इतना बड़ा पेड़ होने में तो समय लगेगा ना, और छोटा पेड़ होगा तो कहीं टूट गया, कहीं कुछ हो गया, ये समस्याएं आती रहेंगी यहां पर। तो जंगल काटे जा रहे हैं, इस कारण से जंगल लुप्त हो रहे हैं, और जंगल लुप्त हो रहे हैं तो उसको हम क्या कहते हैं कि वन का नाश हो रहा है, वन का विनाश हो रहा है। और जो वन के विनाश की समस्या है ये आज की नहीं है, सदियों से चली आ रही है, लेकिन ये बहुत ज्यादा तरीके से या बहुत व्यवस्थित तरीके से आप आधुनिक काल में देख पाए। तो इस, इस वन के विनाश की शुरुआत कैसे हुई, तो ये इसका व्यवस्थित और व्यापक दौर है ना, या इसका व्यवस्थित या व्यापक रूप कैसे सिस्टमेटिक तरीके से कब पाटा गया, जब हम उपनिवेश काल में आ गए, मतलब कि हमारे ऊपर अंग्रेजों का शासन आ गया, उस शासन को हम कहते हैं औपनिवेशिक शासन।
इस औपनिवेशिक शासन में इन जंगलों का बड़ा बड़े बेदर्दी से दोहन किया गया, नाश किया गया या इनको काटा गया। उसको क्या कहते हैं हम? व्यवस्थित और व्यापक तरीके से इनका कटाई हुई या इनका नाश होता है यहां पर। अब जंगल कट गए हैं, जंगल कटने के पीछे हमने कई सारे कारण पुरानी व्यवस्थाओं में अगर आप देखेंगे कि पुरानी व्यवस्थाओं में जंगल कटने के पीछे कारण है कि भाई हम झूम खेती भी करते हैं, है ना, और अंग्रेजों के द्वारा पेड़ काटे जा रहे हैं, उनकी अपनी कुछ जरूरतें हैं, है ना, वो उस चक्कर में जंगलों को काट रहे हैं यहां पर। तो अब बात आती है कि जमीन की बेहतरी कैसे की जाए, जमीन को कैसे सुधारा जाए, कैसे बेहतर किया जाए। तो खेती जो है वो उन्नीस सन 1600 में हिंदुस्तान के कुल भूभाग के लगभग छठे हिस्से पर आपको खेती देखने को मिलेगी, जो वर्तमान में कितनी हो गई है, 50% तक हो गई है। मतलब खेती का भूभाग पहले अगर हम पूरे हिंदुस्तान को ऐसा मान लें और अगर कुछ इस तरीके से हिंदुस्तान को हम मान लें कि इसके छह हिस्से कुछ इस तरीके से कर दें, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, और मानते हैं कि भैया ये छठवां हिस्सा जो है इतने पर क्या हो रहा था पहले, इतने पर ही खेती होती थी, है ना, सिर्फ इतने पर खेती होती थी, मतलब बाकी में क्या होंगे आपको जंगल देखने को मिल रहे होंगे, है ना, सारे पर जंगल होंगे। लेकिन आप देख पा रहे हैं कि वर्तमान स्थिति फिफ्टी परसेंट, मतलब कि कितना आधा हो गया है खेती में, अब कितना हो गया, लगभग आधा। मतलब कि अगर हम क्या करें, खेती अब कितनी होने लगी है, अगर मैं बात करूं यहां पर तो अब क्या हो गया इसको, ये आधा, ये कवर हो गया आधा। मतलब कि क्या हुआ, यहां पर जो इलाका हमने क्या किया, ये जंगलों का ही हमने साफ किया ना यहां पर, तो जंगलों का विस्तार किया जा रहा है, मतलब जंगलों को नाश कर रहे हैं और खेती का विस्तार कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं ये सारी चीजें, हमें क्यों करनी पड़ रही हैं? तो जंगलों का विस्तार, जंगलों का नाश करके हम क्या कर रहे हैं, खेती का विस्तार कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि आबादी बढ़ने लगी है। आबादी मतलब जनसंख्या बढ़ना स्टार्ट हो गई। जनसंख्या बढ़ेगी तो हर व्यक्ति को भूख लगेगी, और भूख लगेगी तो उसका पेट भरना पड़ेगा, मतलब खाद्यान्न की जरूरत पड़ेगी। मतलब क्या होगा, खाद्य पदार्थों की मांग यहां पर बढ़ जाएगी कि आपको खाने की चीजें ज्यादा उगानी पड़ेंगी। जब इन पदार्थों की मांग बढ़ेगी तो इनका उत्पादन भी बढ़ाना पड़ेगा, है ना, इनका उत्पादन भी बढ़ाना पड़ेगा। इनका उत्पादन कैसे बढ़ाएंगे? खेती से बढ़ाएंगे। खेती कैसे करेंगे भैया? खेती के लिए तो जमीन ही हमारे पास कम थी, तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, खेती की सीमाओं को बढ़ाना पड़ेगा। कैसे बढ़ाएंगे? चूंकि खेती की सीमा बढ़ा रहे हैं तो जंगल का नाश करना पड़ेगा, तो हो जाए करो भैया नाश, खेती की सीमा तो बढ़ानी पड़ेगी। तो कैसे बढ़ाई हमने खेती की सीमा? जंगलों को साफ करके हम क्या कर रहे हैं, खेती की सीमा बढ़ा रहे हैं। मतलब कि हम यहां पर क्या कह सकते हैं, खेती का क्षेत्रफल बढ़ा रहे हैं, खेती का एरिया यहां पर बढ़ा रहे हैं। और औपनिवेशिक काल में खेती में तेजी से फैलाव आया। यहां पर चूंकि उनको क्या चाहिए है, उनको टैक्स चाहिए है, वो ज्यादा खेती करवा रहे हैं, तो यहां पर आप देखेंगे औपनिवेशिक काल में खेती बहुत तेजी से फैलना स्टार्ट हो गई, वहां पर बड़ी तेजी से खेती के अंदर फैलाव आता है।
अब खेती के फैलावों की वजह क्या है? हमने देखा कि भाई खेती को फैलाया गया, एक वजह तो हम जान गए थे कि खेती कैसे फैलाई गई, क्योंकि हमारे उत्पादन, हमारे मतलब खाद्यान्न की मांग बढ़ गई थी। इनके अलावा भी कई सारी वजह रही होगी खेती को फैलाने की। तो खेती के फैलाव की वजह क्या है, मतलब खेती की सीमा बढ़ाने की या क्षेत्र बढ़ने की वजह क्या है ना, क्षेत्र बढ़ने की वजह क्या है। तो इसकी कई वजह हैं, जैसे आप देखें खाद्यान्न और औद्योगिक फसलों का उत्पादन करना है ना, या इन खाद्यान्न या औद्योगिक फसलों की मांग हो जाना, इस कारण से भी इनका क्या किया गया, खेती का सीमा बढ़ाई गई या खेती का क्षेत्र बढ़ाया गया। खाद्यान्न की जो जरूरत है वो चूंकि आबादी बढ़ गई है, इसलिए उस बढ़ी हुई आबादी का पेट भरने के लिए खाद्यान्न की जरूरत है। औद्योगिक फसलें क्यों उगाई जा रही है? ताकि उद्योगों में ये कच्चे माल के रूप में प्रयोग हो सके और फिर उस कच्चे माल से कोई परिष्कृत चीज बन सके, कोई तैयार माल बन सके और फिर उसका उपयोग हम आप जैसे लोग उसको कर पाए। तो इसके लिए खाद्यान्न और औद्योगिक फसलें उगाई जा रही हैं। तो खाद्यान्न और औद्योगिक फसलों को इनकी मांग बढ़ी, इनके उत्पादन पर दबाव बढ़ा कि भाई ज्यादा उत्पादन करो, ज्यादा उत्पादन के लिए आपको क्षेत्र ज्यादा चाहिए है, इस कारण से भी खेती का फैलाव आपको देखने को मिलेगा, है ना। तो इनका उत्पादन बढ़ा और इनकी मांग बढ़ी, इस कारण से क्या कर दिया हमने भाई कि खेती का क्षेत्र बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। व्यवसायिक फसलों में पटसन, गन्ना, गेहूं व कपास का उत्पादन है ना, इनके उत्पादन को प्रोत्साहित किया गया। गेहूं को कई सारे लोग बोलेंगे कि सर यहां पर व्यवसायिक में डाल दिया, हाँ इस कारण से डाला है क्योंकि इसका पहले क्या करते थे, निर्यात बहुत हो रहा था, क्योंकि ब्रिटेन में तो छोटा सा देश है, वो उतना कर नहीं पा रहा था, तो भारत में पैदा करवा के खाने के लिए कहां ले जाते थे वो लोग, अपने देश ले जाया करते थे। तो इन सब का उत्पादन यहां पर तेजी से होने लगा, इस कारण से खेत की क्या हुई, या आपकी खेती के क्षेत्र की क्या हुई, सीमा बढ़ी, उसका क्षेत्रफल बढ़ा। ये खाद्यान्न फसलों में आप देख पा रहे हैं ये गन्ना है, गन्ने से बनती है चीनी और क्या बनता है, गुड़, है ना। ये दो चीजें हम तैयार करते हैं। चीनी जो है वो आजकल हर एक मिठाई के अंदर डाली जाती है और गुड़ का भी उपयोग होता है मीठे के रूप में। तो ये बनाने के पीछे दुनिया में जहां भी मीठा बनेगा उसमें ज्यादातर 90% मीठा में चीनी डाली जाएगी। तो अब ये कैसे बनेगा, ये आपका गन्ने से बनेगा। गन्ना कहां होगा, खेत में होगा, तो इसके ऊपर दबाव वाला भाई जनता बड़ी जीभ लगी है तो टेस्ट क्या हुआ बदला, बोले कभी नमकीन खाना है कभी मीठा खाना है, तो फिर क्या हो गया भाई इनके ऊपर दबाव बढ़ा। ये गेहूं, इससे क्या बनेगा, आटा, और आटे से विभिन्न प्रकार की चीजें तैयार की जाएंगी। दूसरी वजह क्या है कि औपनिवेशिक सरकार ने जंगलों को अनुत्पादक समझा। जंगलों को अनुत्पादक समझा का मतलब क्या है कि जिन जहां से कोई उत्पादन नहीं होता है ना, अनुत्पादक का मतलब क्या हो गया, जहां से कोई उत्पादन नहीं होता। तो उनने क्या है, जंगलों को अनुत्पादक समझा, मतलब कि अगर जंगल ना होते और वहां पर जंगल की जगह क्या करते, खेत होते, तो यहां पर खेती हो रही होती और हमको क्या मिलता, लगान मिलता और क्या होता, हमारी आय बढ़ जाती। ऐसा उनका दिमाग में आया कि हमारी आय में वृद्धि होती अगर ये जंगल ना होती। तो क्योंकि वो क्यों समझ रहे हैं ऐसा, उनका समझने के पीछे कारण कि देश छोटा सा, उन्होंने इतने बड़े बड़े जंगल कभी देखे ही नहीं है ना, तो इस कारण से भी समस्या है।
ये क्या कह रहे थे कि ये व्यर्थ के बियाबान, मतलब ऐसे एक इलाके जो बेकार पड़े हैं जहां से उत्पादन नहीं हो रहा है, ऐसे बेकार व्यर्थ के बियाबान पर खेती करके उससे राजस्व और कृषि उत्पादों को पैदा कर सकते हैं। इससे क्या होगा, राज्य की आय में बढ़ोतरी होगी, मतलब आय बढ़ेगी। हमने सबसे पहले बात कर ली कि भाई उत्पादन बढ़ेगा तो हम लगान ज्यादा लेंगे, लगान लेंगे तो हमारी कमाई ज्यादा हो जाएगी। 1880 से 1920 के बीच खेती योग्य जमीन के क्षेत्रफल में सड़सठ लाख हेक्टेयर की बढ़त हुई। मतलब क्या हुआ कि ये क्षेत्र बढ़ा, तो जब ये क्षेत्र बढ़ा है तो किसका क्षेत्र घटेगा, खेत का क्षेत्र बढ़ा है, खेती का क्षेत्र बढ़ा है, तो ये डायरेक्टली रिलेट करता है किससे, जंगल से। मतलब कि अगर ये बढ़ रहा होगा खेती वाला तो जंगल वाला घट रहा होगा, क्योंकि रहने के लिए घर तो चाहिए, ऐसा तो हो नहीं सकता कि भाई हम रोड पर सो जाएंगे, घर तो चाहिए, तो जमीन तो जा ही रही है। इसके अलावा फिर आपके लिए खेती की जमीन कहां से आ रही है, तो जंगल को काटा जा रहा है, वो जंगल की जमीन यहां आ रही है। खेती का इलाका बढ़ रहा है तो जंगल का इलाका घटेगा, ये व्यवस्था यहां पर रख दी गई। तो आपको ये समझ में आया यहां पर कि सड़सठ लाख हेक्टेयर की बढ़त हुई, आप समझिए कि लगभग बहुत सारा जंगल यहां पर काटा गया होगा। खेती के विस्तार को हम विकास का सूचक मानते हैं और जमीन को जोतने के पहले जंगलों की कटाई करते हैं या कटाई की जाती है। अब बात आती है कि भाई जंगलों की कटाई तो कर दी हमने, खेती का विस्तार कर दिया, औद्योगिक तरीके से या अंग्रेज या जो यूरोपियन कंपनी आई थी उनके लिए जंगल क्यों महत्वपूर्ण हो रहे थे, वो जंगलों की क्यों कटाई करवा रहे थे, उनका क्यों दोहन करवा रहे थे, इसके पीछे कारण। तो बात करेंगे पटरी पर स्लीपर्स के बारे में, स्लीपर्स ऑन the track पर बात करेंगे। ट्रैक की बात की जा रही है यहां पर, तो ये ट्रैक है क्या आपके, ये जो रेलवे लाइन आप देख रहे हैं ना, ये रेलवे लाइन, ये ट्रैक है, और इन ट्रैक के नीचे जो है वो क्या है, ये स्लीपर है। तो ये बात की जा रही है कि पटरी पर स्लीपर, तो ये स्लीपर है, ये क्या होते हैं स्लीपर और इनका क्या काम होता है, पहले हम इनकी बात करें। ये स्लीपर जो है पटरी को क्या करते हैं, स्थायी रखने की मदद करते हैं। पटरी अपनी जगह पर सेट रहती है, ना पास में आती है ना दूर पर आ जाती है। इससे यहां पर ट्रेन सरपट आसानी से दौड़ जाती है और ट्रेन यातायात के अच्छे साधनों में से है जिसका उपयोग हम एक जगह से दूसरी जगह आने जाने और माल ढोने में करते हैं। अब आपने कभी गौर किया होगा, आप पटरी पर गए होंगे तो ऐसे डंडे बने रहते हैं, तो आपने ध्यान दिया होगा कि आजकल ये डंडे किसके बनने लगे हैं, सीमेंट के। लेकिन पहले ये पटिए जिसको आप स्लीपर कह रहे हैं, ये स्लीपर किसके बनते थे, ये स्लीपर बनते थे ऐसे जंगलों को नाश करके, उनको काट कर और उनसे क्या करेंगे, ये स्लीपर तैयार करेंगे, फिर उसके ऊपर क्या करेंगे, हम अपनी पटरी डालेंगे, रेल चलाएंगे, फिर उसके बाद किया जाएगा। अब बात आती है कि भाई पटरी पर स्लीपर जब हमने बात की तो हम जो रेलवे की बात करें तो हमारे यहां तो बाद में आई, इंग्लैंड में तो पहले आ गई। तो इंग्लैंड में क्या हुआ कि भाई बहुत सारा जो पेड़ था या जंगल थे, बैतूल या ओक के जंगल, ये लुप्त होने लगे। इनके लुप्त होने के पीछे कारण क्या है कि बैतूल या ओक, सॉरी बैतूल कह दिया, बलूत है ना, बलूत या ओक है ना, बैतूल नहीं है, बैतूल तो जिला है मध्य प्रदेश का, बलूत या ओक के जंगल क्या होने लगे, लुप्त होना स्टार्ट हो जाते हैं।
बलूत की लकड़ी जो है वो बहुत मजबूत होती है और टिकाऊ होती है, है ना। तो बलूत की लकड़ी मजबूत और टिकाऊ होती है, इस कारण से इस बलूत के पेड़ का उपयोग किसमें करते हैं हम? काटते हैं, लंबे लंबे स्लीपर काटते हैं और उनका उपयोग फिर पटरी पर बिछाते हैं और जहाज के अंदर भी करते हैं। ये बलूत या ओक का पेड़ आप देखिए, ये आप जो देख पा रहे हैं ये आपका बलूत का पेड़ है, बलूत का, या जिसको आप क्या कहते हैं, ओक भी कहते हैं, ये बलूत या ओक का पेड़ है। तो इससे क्या है कि ऐसे लंबे लंबे स्लीपर काट लिए इस तरीके के और उसके ऊपर क्या कर दिया, हम अपनी ट्रेन चला देते हैं। या इस प्रकार के जो जहाज हैं इनके निर्माण में भी लकड़ी की आवश्यकता होती थी और वो लकड़ी किसकी उपयोग करते थे? ओक के पेड़ की या बलूत के पेड़ की लकड़ी का उपयोग करते थे, क्योंकि ये लकड़ी मजबूत और टिकाऊ होती है, लंबे समय तक चल सकती थी। अब ये जो हम ये बात कर रहे हैं कि भैया ये स्लीपर डालेंगे, है ना, स्लीपर आएगा या जहाज बनेंगे, इनकी जरूरत क्यों थी? क्योंकि शाही नौसेना के लिए, शाही नौसेना मतलब रॉयल नेवी की बात की जा रही है इंग्लैंड की, तो शाही नौसेना के लिए लकड़ी की आपूर्ति भी तो करनी है। तो ये आपूर्ति कहां से हो रही है? जंगलों से हो रही है, इनकी कटाई हो रही है, इस कारण से ही तो जंगल लुप्त होना स्टार्ट हो गए, मतलब ओक के पेड़ लुप्त होना स्टार्ट हो गए। इनकी विशेषता, विशेषता क्या है? ये मजबूत है, टिकाऊ है, इस कारण से इनको ज्यादा तेजी से काटा गया है। जहाज अगर नहीं बनाते हम तो जहाजों के बिना शाही सत्ता कैसे बचाई जाती या ऐसे उसे कैसे बनाकर रखते, इसके लिए जहाजों की आवश्यकता तो बहुत ज्यादा थी। 1820 के दशक में खोजी दस्ते, खोजी का मतलब जो खोजने वाले दस्ते होते हैं, वो खोजी दस्ते हिंदुस्तान आए और उनने यहाँ की वन संपदा का अन्वेषण, मतलब यहाँ का इन्वेस्टिगेशन किया, उसकी जांच पड़ताल की। जांच पड़ताल करके उनने बताया कि भाई यहाँ पर जंगल है, उनका बड़ा उपयोग किया जा सकता है, यहाँ पर बड़े बड़े लट्ठ आपको मिल सकते हैं और बड़े बड़े लट्ठरों को हम क्या कर सकते हैं, स्लीपर में उपयोग कर सकते हैं और जहाज बनाने में। तो वो आए यहां पर और उनने अपनी रिपोर्ट बता दी कि भाई ये तो बहुत सही है। अगले एक दशक के अंदर आप देखें कि बड़े पैमाने पर पेड़ काटे जाने लगे और भारी मात्रा में लकड़ी का हिंदुस्तान से निर्यात होने लगा। कहां होने लगा? वहीं ब्रिटेन में निर्यात होने लगा। उस देश की तरफ ये सारी चीजें यहां पर जाने लगी, मतलब लकड़ी जाने लगी वहां पर। तो लकड़ी का उपयोग वो लोग स्लीपर में भी करने लगे और जहाज बनाने में भी करने लगे। तो हमारे जंगलों को भी नुकसान पहुंचना स्टार्ट हो गया, हमारे पेड़ भी कटना स्टार्ट हो गए, हमारे वनों का नाश भी होने लगा। अब रेल का जो प्रसार हो रहा था ब्रिटेन में तो ठीक है, अब रेलवे का प्रसार भारत में भी होगा और दूसरे औपनिवेशिक राज्यों के अंदर भी होगा। तो अब रेलवे के प्रसार से लकड़ी के लिए एक नई मांग पैदा हो गई। मांग मतलब अब लकड़ी की मांग पैदा हो गई, मतलब क्या होगी, अब पेड़ की कटाई या जंगल की कटाई ज्यादा हो गई, है ना, जंगल की कटाई क्या होगी, ज्यादा होगी।
जंगल की कटाई यहां पर ज्यादा होगी। तो अब ये लकड़ी आप जो देख पा रहे हैं कि भाई इसकी मांग आ गई, तो अब ये मांग कैसे आई? तो एक मांग आई ईंधन के रूप में, लकड़ी का उपयोग ईंधन के रूप में भी करते हैं, और दूसरी मांग आई स्लीपर के रूप में। ईंधन का मतलब क्या है? इंजन चलाने के लिए जो ईंधन की जरूरत पड़ती थी, जो कोयला या लकड़ी की जरूरत पड़ती थी, उसके लिए आपको जंगल काटने पड़ रहे हैं। लकड़ी बन तो रही नहीं है तो आपको पेड़ काटने पड़ेंगे, तो उसके लिए जंगल काटे जाएंगे। दूसरी मुख्य जरूरत थी स्लीपर के लिए। स्लीपर क्या है? स्लीपर रेलवे लाइनों के लिए बिछाए जाते हैं। इस तरीके से स्लीपर आपने देखे होंगे, और ये नीचे पटिया डले हैं ना, ये ये स्लीपर कहलाते हैं। इनके ऊपर पटरियां क्या है, बिछाई जाती हैं और उनको उस पर सेट कर दिया जाता है ताकि वो पटरियां आपस में पास में ना आए, दूर ना जाए, रेल उस पर चलती रहे। तो रेल लाइनों के लिए इन स्लीपरों की आवश्यकता थी, और स्लीपर कैसे बनेंगे? लकड़ी से बनेंगे। ये रेल लाइन क्यों डाल रहे थे? शाही सेना के आवागमन और औपनिवेशिक व्यापार के लिए रेल लाइनें अनिवार्य थी, ताकि हम वहां के जो कच्चे माल या जो भी सामान या व्यापार हम कर रहे हैं, तो व्यापार में आवागमन तेज होगा तो व्यापार ज्यादा अच्छा होगा। इस चक्कर में रेलवे लाइनों का विस्तार अनिवार्य हो गया था। आप देखें, अगर एक मील लंबी आपको रेल लाइन बिछानी है, रेल पटरी बिछानी है, तो उसको कम से कम आपको कितने चाहिए? 1760 से लेकर 2000 स्लीपर के आसपास आपको चाहिए, है ना। इतने की आवश्यकता आपको पड़ेगी। ऐसे डंडे कितने लगेंगे? 1700 से 2000 डंडे आपको ऐसे लगाने पड़ेंगे। इनकी आवश्यकता आपको यहां पर पड़ेगी ही पड़ेगी। तो ये कहां से आएंगे? ये तो पेड़ से आएंगे। तो भाई फिर क्या होगा? जंगलों को काटा जाएगा। उदाहरण के तौर पर आप देखें, देखें भारत में रेल लाइनों का जाल 1860 के दशक से तेजी से फैलना स्टार्ट हुआ। हमें पता है कि भारत में पहली रेल भी अठारह में चलाई गई, मुंबई से थाने के मध्य में चलाई जाती है। तो 1860 के दशक से क्या हुआ, तेजी से रेलवे का फैलाव होना स्टार्ट हो गया। 1890 तक भारत में 25,500 किलोमीटर लंबी रेल लाइनें बिछा दी गई थी। यहां पर 1946 में इन लाइनों की लंबाई सात लाख पैंसठ हजार किलोमीटर बढ़ चुकी थी। इतनी लंबाई आपको देखने को मिलेगी। बढ़ी हुई तादाद में क्या हुए, पेड़ भी काटे गए। भाई जब अब रेलवे बढ़ेगी तो बड़ी तादाद में क्या होंगे, पेड़ काटना आवश्यक हो जाएगा। मद्रास प्रेसिडेंसी में 1850 के दशक में प्रतिवर्ष पैंतीस हजार पेड़ स्लीपरों के लिए कट रहे थे। कितने? पैंतीस हजार पेड़ हर साल किसके लिए काट रहे हैं? सिर्फ स्लीपरों के लिए काटे जा रहे हैं। और इन पेड़ों को काटने के लिए निजी ठेके दिए जा रहे हैं और ये पेड़ बिना सोचे समझे कटवाए जा रहे हैं। और रेलवे लाइनों के इर्द गिर्द के जंगल तेजी से गायब हो गए। जंगल जहां से रेल निकल रही वहीं का ठेका दे दिया, बोले काट काट के यहीं बना दो, स्लीपर बना देते हैं। तो इससे क्या हो गया, रेलवे लाइन जहां से गई है वहां के जंगल आप देखेंगे आसपास के बिल्कुल गायब हो जाते हैं। एक रेलवे लाइन है जिसको कहते हैं मुल्तान से सुक्कूर, है ना। मुल्तान से सुक्कूर के बीच इंडस वैली रेलवे नाम से लगभग 300 मील लंबी एक नई रेल बनाई गई। इसमें आप अगर देखें 2000 प्रति स्लीपर मील की दर से इसके लिए 10 फुट बाई 10 फुट बाई 5 इंच, मतलब क्या हो गया, 10 फुट लंबा, है ना, और 10 इंच ऐसा चौड़ा और 5 इंच उसकी ऐसी मोटाई, तो ऐसा ये आ जाएगा। ऐसा स्लीपर आपको यहां पर चाहिए है। तो अब ये क्या हो गया कि इतने कितने स्लीपर की आवश्यकता पड़ गई, ऐसे 10 फुट गुणे 10 इंच गुणे 5 इंच, तो इसकी लगभग 6 लाख स्लीपरों की आवश्यकता हो जाती है। इसके लिए आपको लगभग 2 लाख क्यूबिक फीट से ऊपर लकड़ी काटनी पड़ी या इतनी लकड़ी की आवश्यकता पड़ी। फिर इस पर जो ट्रेन चलेगी उसके लिए भी जरूरत है, तो इन इंजनों को ईंधन के लिए लकड़ी चाहिए। दोनों तरफ प्रतिदिन अगर ट्रेन जाती है ना, इस तरफ से जाती है और उस तरफ से आती है, दोनों तरफ प्रतिदिन एक ट्रेन है ना चलती है, तो कितना लेती है, एक मन प्रति ट्रेन मील के हिसाब से एक 40 किलो लकड़ी लग जाएगी एक मील चलने के हिसाब से। तो आप देखें यहां पर लगभग कितना आ गया सालाना, 2,19,000 मन की जरूरत होती थी सालाना, ये ईंधन के तौर पर हो रही थी। ये कहां से पूर्ति होगी, ये भी जंगल से होगी। तो जंगल क्या होंगे, तेजी से कटना स्टार्ट हो जाएंगे। इसके अलावा हम ईंट भट्टे बनाते हैं, कुछ पकाते हैं, तो उसके लिए भी ईंट की जरूरत पड़ती ही पड़ती थी। ये जो वहां पर मुल्तान से सुक्कूर के बीच में हम रेलवे लाइन बिछा रहे थे, तो उन पेड़ों की जो जो स्लीपर है वो मुख्य तौर से कहां से काटे गए, सिंध के जंगलों से लकड़ी आया करती थी, उनसे स्लीपर बनते थे। यह ईंधन ईंधन के लिए पंजाब के झाऊ है ना, सिंध और पंजाब के झाऊ और झान के जंगलों से ईंधन लाया जाता था, यह लकड़ी लाई जाती थी। एक दूसरी नई लाइन आई नॉर्दर्न स्टेट रेलवे है ना, नॉर्दर्न स्टेट रेलवे लाहौर से मुल्तान तक थी। इसके अगर आंकड़े देखें तो इसके लिए लगभग 22 लाख स्लीपर की जरूरत होगी। आपको इतने स्लीपर आपको चाहिए हैं, लगभग 22 लाख स्लीपर चाहिए हैं। तो ये बात वहां पर क्या होगी, अब इतने स्लीपर चाहिए हैं तो क्या है, पेड़ तो बहुत तेजी से काटे जाएंगे, पेड़ों को तो काटना पड़ेगा ही, तभी आप ये विकास कर पाएंगे। अब जो यूरोपियन कंपनी थी उनका भारत में एक और नजरिया था, वो एक और नए प्रकार की खेती, व्यापारिक खेती ही करवाना चाहते थे। तो अब यहां पर एक चलन आएगा, इसको कहेंगे हम बागान। बागान क्यों चलवा रहे हैं, क्योंकि यूरोप में इनकी डिमांड बढ़ेगी, इनके उत्पादों की डिमांड बढ़ेगी, तो उसकी खेती भारत में करवा रहे हैं। ये बागान भारत में ज्यादातर उन इलाकों में लगाए गए जो पहाड़ी एरिया थे, जैसे आसाम तरफ चले गए आप, उत्तर पूर्व भारत में बात करें, पश्चिमी घाट पर देखे गए, या जो पहाड़ी क्षेत्र है वहां पर ये बागान तैयार किए गए। ये बागान क्यों तैयार किए जा रहे थे? ताकि चाय, कॉफी और रबड़ की पैदावार की जाए। ये चाय, कॉफी और रबड़ की पैदावार करने का इनको सपना कैसे आया कि भारत में करेंगे? भाई ये आपका भला नहीं करना चाहते थे, इनके यहां पर मांग थी, यूरोप में इसकी मांग बहुत थी। इस मांग को पूरा करने के लिए इनने क्या किया, भारत में आए और इस मांग को पूरा करने के लिए भारत में इनने बागान बनाए और इन बागानों को बनाने के लिए जो प्राकृतिक जंगल थे उन जंगलों को साफ किया और वहां पर बागान बनाए। आप देख पाइए ये बागान है और ये ऐसे चाय का बागान है। चाय, कॉफी और रबड़ की आपूर्ति करने के लिए प्राकृतिक जंगलों को साफ किया और ये बागान तैयार करते हैं ताकि यूरोप के लोग चाय की चुस्की ले सकें, कॉफी का मजा ले सकें और रबड़ का आनंद उठा सकें। इन इलाकों की बाड़ाबंदी कर दी गई, जहां पर बागान तैयार किए गए उन इलाकों की बाड़ाबंदी करके जंगलों को साफ कर दिया और चाय कॉफी की खेती यहां पर करना स्टार्ट कर दी ताकि यूरोप में क्या हो, यूरोप के अंदर इसकी सप्लाई हो सके।
अब यहां से बात आएगी हमारी क्या, व्यवसायिक वानिकी की शुरुआत। जब बागान लग गए हैं तो इनसे क्या होगा, व्यवसाय होगा। पत्ती टूटेगी चाय की तो पैकेट में पैक होकर जाएगी, कॉफी के पाउच बनेंगे वो भी बिकेंगे। तो अब क्या हो गई, हमारी व्यवसायिक वानिकी की शुरुआत हो गई। तो व्यवसायिक वानिकी की शुरुआत के साथ अंग्रेजों को जंगलों की जरूरत थी। यहां पर वो आप, आप देखें कि भाई उनने बागान भी लगाए, लेकिन इसके अलावा उनको जरूरत थी जहाज और रेलवे की पटरियों के लिए उनको बहुत जंगलों की जरूरत थी। और इनके लिए वो पेड़ चाहते थे कैसा कि अच्छा पेड़ हो, कैसा अच्छा कि भाई वो मजबूत हो, टिकाऊ लकड़ी वाला हो, उस पर लंबे लंबे लठ बन सके ताकि जिनका उपयोग हम रेलवे के स्लीपर बनाने में कर सकें। अंग्रेजों को एक चिंता खाई जा रही थी। चिंता खाने के पीछे क्या था, जंगलों की अंधाधुंध कटाई। कैसी कटाई हो रही थी भाई, हमारे यहाँ पर झूम खेती होती थी, घुमंतु खेती होती थी, तो लोग जंगलों को काटते थे। तो ये चिंता थी कि ऐसा नहीं सब जंगल कट जाएं और हम उसका उपयोग ना कर पाए। इसके लिए उन्होंने क्या किया, जर्मन विशेषज्ञ बुलाए। एक जर्मन विशेषज्ञ व्यक्ति है जिनका नाम है डायट्रिच बैंड्रिस। डायट्रिच बैंड्रिस को वो बुलाते हैं और बुलाकर करते हैं कि भैया भारत में जरा पता करो आप कि यहां पर पेड़ों के बारे में क्या किया जाए। तो इनको डायट्रिच बैंड्रिस को भारत में पहला वन महानिदेशक नियुक्त किया गया और ये भारत आए और इनने यहां पर अपना कुछ एनालिसिस करना स्टार्ट किया। एनालिसिस करते हैं और ये डायट्रिच बैंड्रिस अपने कुछ सुझाव देते हैं। सुझाव में सबसे पहली बात की गई संरक्षण विज्ञान की, कि लोगों को आप संरक्षण विज्ञान के मामले में क्या करें, प्रशिक्षित करना स्टार्ट करें। प्रबंधन के लिए एक व्यवस्थित तंत्र विकसित आपको करना होगा ताकि मैनेजमेंट कर सके, जिसमें आपका फॉरेस्ट गार्ड आ जाए, वन क्षेत्रपाल आ जाए, है ना, ये सब जो जंगलों को जो मैनेज करने वाले लोग हैं वो एक तंत्र आपको विकसित करना होगा। वन संपदा के उपयोग संबंधी नियम आप तय कर दें कि भाई कितना आप जंगल काट सकते हैं, कितना आप उपयोग कर सकते हैं, उसके नियम आपको करने पड़ेंगे। पेड़ों की कटाई और पशुओं की चराई, है ना, पशुओं को चराने जैसी गतिविधियों पर पाबंदी लगा देनी चाहिए। जंगलों को लकड़ी उत्पादन के लिए आरक्षित करना चाहिए। ये सब, ये जो पाबंदियां लगाएंगे इससे क्या होगा, जंगलों से लकड़ी उत्पादन के लिए इनको आरक्षित किया जाएगा। तो ये बैंड्रिस के सुझाव हुआ करते थे जिनको आगे जाकर भारत की जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है वो इन सबको मानेगी। अब देखो, अगर कोई ये सुझाव नहीं मानता है, मतलब कि अवमानना करने वाले को सजा मिलेगी, मतलब कि जो बैंड्रिस के सुझाव दिए गए थे तो अगर उन बातों को कोई नहीं मानता है, है ना, जिसे जंगल पर उन्हें लकड़ी लेने के लिए मना कर दिया, जानवर चराने के लिए मना कर दिया, अगर ऐसी बातों को कोई नहीं मानता है, अवमानना करता है, तो उसको क्या होगी, सजा मिलेगी। बैंड्रिस ने अठारह में भारतीय वन सेवा की स्थापना की, है ना। भारतीय वन सेवा जिसको आप इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के नाम से जानते हैं, तो फॉरेस्ट सर्विस के जन्मदाता कौन है, बैंड्रिस हैं। अठारह में ये सर्विस बनाई गई है। अठारह में भारतीय वन अधिनियम बनाया गया। क्या बनाया गया, इंडियन फॉरेस्ट एक्ट बनाया गया अठारह में। चौसठ में बन गया क्या आपका, चौसठ में बन गई सेवा, पैंसठ में बन जाती है भारतीय वन अधिनियम।
इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट नाम से एक संस्थान बनाया गया। इसकी स्थापना 1906 में देहरादून के अंदर की गई। आप ये फोटो देख पा रहे होंगे, ये आपका वो इंपीरियल रिसर्च इंस्टीट्यूट है। यहां पर क्या होगा कि जो फॉरेस्ट ऑफिसर बनकर जा रहे हैं व्यक्ति, उनकी ट्रेनिंग करवाएंगे और यहां पर कुछ आपको बताएंगे किस पद्धति से आपको जंगल बना लगाने हैं, जंगलों को कैसे बचाना है। यहां जिस पद्धति की शिक्षा दी जाती थी उसे वैज्ञानिक पद्धति या वैज्ञानिक वानिकी या फॉरेस्ट या साइंटिफिक फॉरेस्ट्री कहा गया था। जो उस टाइम पर यहां पर जो शिक्षा दी जा रही थी जिस साइंटिफिक फॉरेस्ट्री की या जिस वैज्ञानिक वानिकी की, वो आजकल वैज्ञानिक वानिकी में शामिल नहीं है ना, आजकल नहीं है, पहले शामिल हुआ करती थी। पहले ये क्या कहलाती थी आपकी, वैज्ञानिक वानिकी ही कहलाती थी। अब बात आती है भाई कि ठीक है, <clears throat> क्या कहलाती थी, वैज्ञानिक वानिकी ही कहलाती थी। अब बात आती है कि वैज्ञानिक वानिकी के नाम पर विविध प्रजाति के प्राकृतिक वनों को काटा गया, क्योंकि क्या कहा गया वैज्ञानिक वानिकी में कहा गया कि इस तरीके से एक लाइन में एक ही प्रजाति के ऐसे पेड़ लगाएं, सिस्टमेटिक तरीके से पेड़ लगाएं, फिर इनको हम काट के इनका उपयोग कर पाएंगे। तो ऐसे पेड़ लगवाना ये क्या कहलाया, इसको कहा गया फॉरेस्ट या इसको कहा गया साइंटिफिक फॉरेस्ट्री, वैज्ञानिक वानिकी। तो इसके नाम पर क्या हुआ कि भाई जगह चाहिए जहां लगाना है, तो प्राकृतिक वन जो है उनको साफ करो, उनकी जगह पर ये आप ये आप जो जंगल तैयार कर दो। इनकी जगह सीधी पंक्ति में एक ही किस्म के पेड़ लगा दिए गए, जिसे क्या कहने लगे, बागान के नाम से जाने लगे। इन वन विभाग के अधिकारियों ने जंगलों का सर्वेक्षण किया, विभिन्न किस्मों के पेड़ों वाले क्षेत्रों की नापजोख और वन प्रबंधन के लिए योजनाएं बनाना स्टार्ट कर दिया। उन्होंने यह भी तय किया कि बागान का कितना क्षेत्र प्रतिवर्ष काटा जाएगा। जैसे मान लीजिए कोई इलाका ये बागान का है तो उन्होंने बोला कि हर साल कितना काटेंगे, इतना काटेंगे, अगले साल ये काटेंगे, फिर ये काटेंगे, ये काटेंगे, ऐसे उनने कितना काटा जाएगा इन सब चीजों को उनके द्वारा तय किया गया कि हर बार कितना पेड़ काटा जाएगा या कितने क्षेत्र के वन को काटेंगे। कटाई के बाद खाली जमीन पर पुनः पेड़ लगाए जाएंगे ताकि कुछ वर्षों बाद फिर से जंगल तैयार हो जाए और कटाई के काम में आ सके। ठीक, अब आता है वन अधिनियम जो 1865 वाला है। इस वन अधिनियम में दो बार संशोधन हुआ है, एक बार 1828 में, एक बार 1927 में, दो बार इसमें संशोधन किया गया है। अठारह सौ, सॉरी, 1878 में और 1927 में दो बार संशोधन हुआ। 1878 है ये, है ना, और 1927 है ना, दो बार संशोधन किया। 78 वाले अधिनियम में जंगलों को, 78 वाले अधिनियम में जंगलों को तीन श्रेणी में बांटा, मतलब जंगलों की तीन कैटेगरी कर दी, एक आरक्षित कैटेगरी कर दी, दूसरी सुरक्षित कैटेगरी कर दी, तीसरी ग्रामीण कैटेगरी कर दी। आरक्षित कैटेगरी के अंदर क्या कर दिया कि जंगलों को आरक्षित वन कहा गया। कैसे जंगलों को? अच्छे जंगलों को यहां से आप कुछ भी अपने उपयोग के लिए नहीं ले सकते, ना लकड़ी, ना जानवरों को चरा सकते हैं, ना फल फूल कंद कुछ भी नहीं ले सकते हैं। सुरक्षित और ग्रामीण वन में घर बनाने या ईंधन के लिए लकड़ी आप ले सकते थे, लेकिन आप जंगल को ज्यादा नुकसान यहां पर नहीं पहुंचाएंगे।
अब बात आती है कि भाई इन वन अधिनियमों से या इन वन नियमों से लोगों का जीवन कैसे प्रभावित हुआ। तो अब हम बात करेंगे लोगों का जीवन कैसे प्रभावित हुआ। तो अब एक, एक नजरिया देखते हैं कि जंगल, अच्छा जंगल कैसा होता है। तो इसके दो तरीके हैं या दो लोगों के द्वारा बताया गया। वनपालों के नजरिए में अलग अच्छा जंगल होता है और ग्रामीणों के नजरिए में अच्छा जंगल अलग होता है। ग्रामीण क्या कहते हैं, अपनी अलग अलग जरूरतें जैसे ईंधन, चारे व पत्तों की पूर्ति के लिए वन में विभिन्न प्रजातियों का मेल चाहते हैं, मतलब कि मिश्रित वन होने चाहिए, वो ग्रामीण कहते हैं। ऐसे पेड़ों की जरूरत थी जो जहाजों और रेलवे के लिए इमारती लकड़ी मुहैया करा सकें, इसलिए सागौन और साल जैसी प्रजातियों को प्रोत्साहित किया गया और दूसरी किस्में काट डाली गई। इस प्रकार के वनों को कौन प्रमोट करता था? इस प्रकार के वनों को वनपाल कहते थे कि इस प्रकार के वन अच्छे होते हैं। वन्य इलाकों में लोग कंद, मूल, फल, पत्ते आदि वन उत्पादों का विभिन्न जरूरतों के लिए उपयोग करते थे। मतलब कंद, मूल, फल क्या है, ये इनका खाना होता था फसल आने के पहले। जब फसल नहीं आई है तो क्या खाएंगे, तो उस टाइम पर कंद, मूल, फल खाते थे। पत्तों का उपयोग विभिन्न प्रकार की चीजों में, बीड़ी बनाने में, थाली बनाने में, दोना बनाने में और अलग अलग चीजों में करते थे, तो उसका उपयोग होता था। फल और कंद अत्यंत पोषक खाद्य हैं। इनका मानसून के दौरान जब फसल नहीं आती है या फसल कटकर घर नहीं आती है तब खाने में उपयोग होता है। दवाओं के लिए जड़ी बूटियों का इस्तेमाल करते हैं, यह भी पेड़ पौधों से ही मिलती है। लकड़ी का प्रयोग हल जैसी खेती के औजार बनाने में करते थे। बांस के बेहतरीन बाड़े, है ना, बांस से क्या होती थी, बेहतरीन बाड़े, मतलब जिसको आप बाउंड्री कहते हैं, आजकल ईंट की बनाते हैं, वैसी बाउंड्री किससे बनाते थे, बांस से बनाते थे। और उसका उपयोग छतरी और टोकरी बनाने के लिए भी करते थे। ये टोकरी बनाने के लिए और छतरी बनाने के लिए इस बांस का उपयोग भी पहले किया जाता था। सूखे हुए कुमड़े के खोल का उपयोग पानी की बोतल में, बोतल के रूप में करते थे। मतलब ये कुमड़ा है, इसको कद्दू भी कहते हैं, सीताफल भी कहते हैं, काशी फल भी कहते हैं, है ना। तो इसको क्या करेंगे, यहां से काट दिया जाएगा, काट देंगे, जब सूख गया होगा तो ये खोल कड़क हो जाएगा, अंदर से सब मटेरियल निकाल लेंगे और इसमें पानी भर सकते हैं। पुराने जमाने में आपने ऋषि मुनियों के हाथ में दंड कमंडल देखा होगा, वो ऐसे ही कद्दू और लौकियों के, लौकी के खोलों से तैयार होता था, तो इसमें पानी का काम करेगा। जंगलों में लगभग सब कुछ उपलब्ध है, जैसे पत्तों को पत्तों जोड़कर एक एक खाओ फेंको किस्म की हम पत्तल और दोने बनाएंगे। कैसे, इस प्रकार के दोने क्या होंगे, खाओ फेंको किस्म के, मतलब लो डिस्पोजल जिसको आप कहते हैं वो। सियादी की लताओं से रस्सी बनाते थे, जिसका उपयोग हम क्या करेंगे, बांधने में, पानी निकालने में इसका उपयोग कर पाएंगे। सैमूर मतलब सूती रेशम की कांटेदार छाल पर उससे क्या करेंगे, सब्जियां छीलेंगे। मतलब जो सैमूर की छाल होगी अपन ने ले ली, हाथ में ले ली और ऐसे रगड़ रगड़ के क्या करी, सब्जी छीलना स्टार्ट। जैसे छिल्ली से छीलते ना आजकल, ऐसे ले लिया, ऐसे छीलना स्टार्ट कर दिया, तो वैसे ही इस सैमूर की छाल का उपयोग सब्जी छीलने में करती थी।
महुए के पेड़ से खाना पकाने और रोशनी के लिए तेल होता था, है ना। महुए का जो फल आएगा, है ना, जिसको वो तो फूल होता है जो टपक जाएगा, फिर एक फल आता है, फिर बीज आएगा और उस बीज से क्या होगा, तेल निकालेंगे, उस तेल में सब्जी भी बनेगी और दीपक भी जलाया जाएगा, ताकि क्या कर सके हम, उसका उपयोग कर सके रोशनी के लिए और खाने वाले खाने का सामान बनाने में। अब वन अधिनियम के चलते देश भर में गांव वालों की मुश्किलें बढ़ गईं। कैसी मुश्किलें बढ़ गईं? ना तो ये जंगल जा पा रहे हैं, ना जानवर चरा पा रहे हैं, ना वहां से कोई चीजें ले पा रहे हैं। तो इस कानून के बाद घर के लिए लकड़ी काटना, पशुओं को चराना, कंदमूल फल इकट्ठा करना आदि रोजमर्रा की गतिविधियां क्या हो गई, गैर कानूनी हो गई। कानून ने कहा, क्या कहा कि आप ऐसा करेंगे तो ये गलत माना जाएगा। अब उनके पास जंगलों से लकड़ी चुराने के अलावा कोई चारा नहीं था। भाई गैस सिलेंडर तो अभी आया है, पहले तो खाना बनाना तो लकड़ी की जरूरत है, तो अब लकड़ी चुराना मजबूरी हो गई। वो लकड़ी चुराते थे और पकड़े जाने पर उनको क्या होता था, उनको सजा मिलेगी। और ये सारी चीजें, सजा मिलेगी या रिश्वत देकर छूट जाएंगे, ये सब वन रक्षकों की स्थिति पर या उनकी दया पर निर्भर करते थे। और ये वन रक्षक उनसे घूस भी लिया करते थे, उनसे खाने पीने की चीजों का भी उपयोग करते थे। क्या, किसमें, घूस लेने में, कि भाई आप ये ले आओगे तो हम आपको लकड़ी लेने देंगे। जलावनी लकड़ी एकत्र करने वाली औरतें विशेष तौर पर परेशान रहने लगी। क्यों? क्योंकि उन्हें मुफ्त खाने पीने की मांग करके लोगों को तंग करना पुलिस और जंगल के चौकीदारों की सामान्य बात हो गई। बोले ये ले आओ, ऐसा बना ले आओ तो हम लकड़ी, तो ये परेशान हो, अपने लिए तो बना नहीं पा रहे, आपके लिए कहां से बना दें, लेकिन मजबूरी है भाई, लकड़ी नहीं चुनने देंगे तो हम बनाएंगे कैसे। तो इसके लिए फिर आपको मजबूरी में उनको खाने पीने की चीजें देना पड़ रही थी और लोग इससे बड़े तंग हो रहे थे, परेशान हो रहे थे। अब बात आती है कि जो वन के जो नियम थे, तो लोगों की दैनिक दिनचर्या तो हमने देख ली कि लोग कैसे परेशान होना स्टार्ट हो गए। अब बात करते हैं कि भाई इन वन के नियमों से या इन वन के विनियमों से, इन रूल से खेती कैसे प्रभावित होना स्टार्ट हो गई। तो जब उपनिवेशवाद का प्रभाव आया तो इस प्रभाव से उपनिवेशवाद जब वनों पर स्थापित होता है या वन उनके नियंत्रण में जाते हैं तो सबसे पहले घुमंतु या झूम खेती पर वो प्रतिबंध लगाते हैं, उस प्रथा पर वो रोक लगाते हैं। यह एक प्रकार की परंपरागत खेती का तरीका था जो एशिया, अफ्रीका और दक्षिण अफ्रीका के, दक्षिण अमेरिका के लोगों के द्वारा अपनाया जाता था। इसमें क्या करेंगे, इसमें इसमें यह होगा कि भाई एक जगह के जंगल को काटेंगे, वहां पर खेती करेंगे दो तीन साल, फिर छोड़कर चले जाएंगे और अगले जगह के जंगल साफ करेंगे, वहां पर खेती करेंगे। जो जगह छोड़ी है वो दस बारह साल में फिर से जंगल बन जाएगी, है ना। इस जो झूम खेती है इसको अलग अलग जगह पर अलग अलग नाम देते हैं, अलग अलग नामों से भी इसको जाना गया। जैसे आप देखें इस घुमंतु खेती को दक्षिण पूर्व एशिया में लादिंग कहते हैं, मध्य अमेरिका में मिल्पा कहते हैं, अफ्रीका में चितमेन या तावी कहलाती है, श्रीलंका में चेना के नाम से जानते हैं, हिंदुस्तान में घुमंतु खेती के लिए धया, पेंदा, बेबार, है ना, नेवर, झूम, पोंडू, खंदाल और कुमरी, ये सब नाम है। क्या होता था झूम खेती में, जंगल काटा, ऐसा आग लगा दी, ये राख हो गई, सब जल जाएगा। फिर बरसात होगी तो इसी राख में हम बीज डाल देंगे और क्या होगा, हम अपनी फसल उगा लेंगे। दो तीन साल उगाएंगे फिर छोड़कर चले जाएंगे, फिर ये यहां पर क्या जाएंगे, फिर से यहां पर जंगल आ जाएंगे।
झूम खेती या घुमंतु खेती करने का तरीका क्या था? तो जंगल के कुछ भागों को बारी बारी से काटा और जलाया। मानसून की पहली बारिश के बाद राख में बीज बो दिए, अक्टूबर नवंबर में इसको काट कर फसल काट ली। खेतों पर दो तीन साल तक खेती करने के बाद उन्हें दस बारह से अठारह साल के लिए छोड़ देंगे, वहां से फिर से जंगल हो जाएंगे, उसको फिर काटेंगे। यही बात तो हमने करी थी अभी। तो झूम खेती के अंदर यही होगा, दो तीन साल में छोड़कर चले जाएंगे ताकि वहां पर दोबारा से जंगल हो जाए। तो ये एक झूम खेती का एक तरीका हुआ करता था। जो झूम खेती में जो खेत खाली करते थे उन खेतों पर मिश्रित फसलें उगाते थे। जैसे आप देखें मध्य भारत और अफ्रीका में ज्वार बाजरा उगाते हैं, ये खाने की प्रमुख फसलें हैं, खाद्यान्न फसलों में आप देखेंगे इसको। ब्राजील में कसावा है ना, कसावा आप देख पाए, ये इसकी खाने की चीजें बनती है, इसका पाउडर भी तैयार कर लेते हैं, खाने के लिए भी इसका उपयोग करते हैं, है ना। ब्राजील, ब्राजील में कसावा हो गया। लैटिन अमेरिका में अन्य भागों में मक्का और फलियां उगाते हैं। मक्का आप देख रहे हैं, भुट्टा खाते हो ना, ये कॉर्न, तो ये मक्का वगैरह भी हम उगाते हैं। ये भी क्या है, आपके मुख्य खाद्य पदार्थ हुआ करते हैं। इनका उपयोग किसमें करते हैं हम, खाने पीने में करते हैं। ये सारी फसलें आप देख पाए यहाँ पर, ये आपका आ, आ, ये क्या है, ज्वार है, ये बाजरा है, है ना, ये मक्का है, ये कसावा है। यूरोपीय वन रक्षक है ना, यूरोपीय वन रक्षक क्या है, झूम खेती का तरीका जंगलों के लिए नुकसानदायक है, ऐसा यूरोपीय वन रक्षक कहा करते थे कि तरीका बड़ा गड़बड़ है, सही नहीं है। क्यों? क्योंकि <clears throat> ऐसी जमीन पर रेलवे के लिए इमारती लकड़ी वाले पेड़ नहीं उगा सकते, क्योंकि दस बारह साल में वहां पर तैयार नहीं होगा, आप आकर फिर काट देंगे। वो कहते थे कि और इससे क्या हुआ कि जब आप जंगल काट रहे हैं और आग लगा रहे हैं तो बे-, बेशकीमती पेड़ों पर भी लपटों की चपेट में आ जाने का खतरा है, तो बेशकीमती पेड़ भी वो क्या हो सकते हैं, जल सकते हैं। लगान का हिसाब रखना भी मुश्किल था यहां पर कि भाई लगान का हिसाब कैसे रखेंगे, ये बात भी यहां पर बड़ी कठिन थी कि भाई आप तो जगह बदल दे रहे हैं, अभी यहां पर खेती कर रहे हैं, फिर आप बदलकर अगली जगह चले जाएंगे, तो लगान का हिसाब कैसे रखा जाएगा, ये भी अपने आप में एक कठिन काम था। इन सब कारणों से यूरोपीय वन रक्षक क्या कहते थे कि झूम खेती का तरीका जंगलों के लिए नुकसानदायक है। अब सरकार ने घुमंतु खेती पर रोक लगाने का फैसला लिया। जैसे ही सरकार ने झूम खेती पर या घुमंतु खेती पर रोक, रोक लगाई तो अनेक समुदायों को जंगलों, अनेक समुदायों को उनके जंगलों से या जंगलों से उनके घरों समेत निकाल दिया गया, बाहर विस्थापित कर दिया गया, मतलब जंगल छोड़ने पर मजबूर कर दिया गया। कुछ ने अपना पेशा बदल दिया, मतलब जो खेती करते थे, मतलब कि जो किसान थे, वो किसान की जगह क्या बन गए, कुछ और बन गए, जैसे व्यापारी बन गए या कोई और दूसरा काम करने लगे, चाकरी करने लगे। चाकरी का मतलब क्या, मतलब चाकरी ना कहें अपन, नौकरी करने लगे, है ना, नौकरी करना स्टार्ट कर दी। और कुछ ने छोटे बड़े विद्रोह करके, विद्रोहों के जरिए अपना प्रतिरोध प्रकट किया कि भाई जो आप कर रहे हैं वो सही नहीं है, वो गलत है, तो उनके विद्रोह के द्वारा भी ये सब बातें यहां रखी गई।
अब बात आती है जंगल हो गए, जंगलों से किसानों को या जो आदिवासी समुदाय थे, वन समुदाय थे, उनको विस्थापित कर दिया गया। बड़े बड़े जंगल आए तो इनमें शिकार होता था, जब आदिवासी समुदाय के लोग भी रहते थे तब भी तो वो लोग शिकार करते थे। तो अब बात आती है कि शिकार की आजादी किसे थी। तो शिकार जो है वो भारत में उस समय जब उपनिवेशवाद का दौर था तो शिकार करने के दो तरीके थे। एक तो व्यक्ति करता था अपने जीवन यापन के लिए कि उसने एक जानवर मार लिया और अपने पूरे घर भर के लिए भोजन हो गया बस, और एक शिकार हो रहा था शौक के लिए, शौक में हम कई सारे जानवरों को मार रहे थे। जीवन यापन के लिए आप देखें कि जंगल संबंधी जब कानून आ गए तो इनसे वनवासियों के जीवन को प्रभावित किया और जो शिकार की प्रथा थी कि वो जंगल में शिकार करके अपना भोजन तैयार कर लेंगे, वो प्रथा क्या हो गई, गैर कानूनी हो जाती है। अब ये शिकार अवैध हो गए और इस प्रकार के अवैध शिकार करने पर उनको दंडित कर रहे हैं। तो ये हो गई बात वन समुदायों वालों के लिए कि जो वन समुदाय है जो वहां पर रह रहे हैं उनके शिकार अवैध हो गए। लेकिन अगर हम अंग्रेजों के लिए बात करें या जो कंपनी के लोग आए थे उनके लिए बात करें तो उनके लिए शौक के लिए शिकार हो रहे थे। अब बड़े जानवरों का आखेट करना मतलब शिकार करना एक खेल बन गया, मनोरंजन के साधनों में एक आ जाता है। शिकार करना सदियों से दरबारी और नवाबी परंपरा रही है, लेकिन ऐसा दरबार और शिकार में ऐसा मतलब अगर उस टाइम पर हम देखें तो इस तरीके से शिकार नहीं होता था कि बड़े स्तर पर जानवरों को मारे गए, अपना तंबू लगाया, खाना वाना पकाया, बोले फिर शाम को चलते हैं, कई बार नहीं किया। और उनका एक पसंद होती थी कि हम सिर्फ यही मारेंगे और ऐसी स्थिति में मारेंगे, तो ज्यादा जानवर नहीं, शौक के लिए करते थे वो लोग। तो सम्राटों सम्राट तो क्या करते, शिकार का मजा लेते थे, लेकिन उपनिवेश बाद में है ना, अगर आप देखें औपनिवेशिक शासन के दौरान शिकार का चलन इतने पैमाने पर बढ़ गया कि कई सारी प्रजातियां तो लगभग पूरी तरह से लुप्त हो गई कि उनका इतना शिकार कर डाला कि वो आपको देखने को ही नहीं मिलेंगे। उदाहरण के तौर पर ये फोटो देखिए, ये फोटो में आप इतने सारे शेर देख रहे हैं, इन महाशय ने मारे हैं, क्या खा पाएंगे ये, क्या कुछ कर पाएंगे इनका, तो क्यों मार दिए इतने सारे? शौक के तौर पर दस शेर मारे हमने सिर्फ शौक के तौर पर, सारी बातें यहां पर की जा रही थी। अब इसी दौरान जो बैगा लोग हैं, बैगा जो जनजाति है मध्य भारत की है, तो उसका एक वन समुदाय, ये अपने आप में एक वन समुदाय जनजाति है। तो अठारह सौ बानवे में जब उनकी घुमंतु खेती पर रोक लगाई गई तब उन्होंने सरकार से एक याचिका दायर की। घुमंतु खेती पर रोक भी लग गई, साथ ही साथ शिकार पर भी रोक लग गई। हम रोज फांका करते हैं क्योंकि हमारे पास खाने का अनाज नहीं है, हमारे पास सिर्फ एक ही दौलत है, वह है हमारी कुल्हाड़ी। हमारे पास अपने तन ढकने के लिए कपड़े नहीं है। अगर ताप कर हम, हम आग ताप कर हम ठंडी की रातें गुजारते हैं। हम अब खाने के लिए मर रहे हैं, हम कहीं जा भी नहीं सकते। हमने ऐसी क्या गलती की है कि सरकार हमारी परवाह नहीं करती। कैदियों को जेलों में पर्याप्त भोजन मिलता है, घास उगाने वालों को उनकी जमीन से बेदखल नहीं किया गया, लेकिन हम जो यहाँ कई पीढ़ियों से रहते आए हैं, हमें सरकार ने हमें सरकार हमारा अधिकार क्यों नहीं देती, हमें सरकार हमारा अधिकार नहीं देती है। तो ये बातें उनने बैगा जनजाति के लोगों के द्वारा सरकार से कही गई। तो जंगल कानूनों का यह असर हुआ कि उनको जंगल से निकाल दिया गया, ना तो खेती कर पा रहे हैं ना शिकार कर पा रहे हैं, उनको मजबूरी में भटकना पड़ रहा है, वो भटक भटक कर अपना जीवन यापन कर पा रहे हैं।
अब जब उनको विस्थापित किया गया, उनको निकाला गया वहां से, वो लोग विस्थापित होकर अलग अलग जगह आ गए। जब जंगल छोड़ दिए तो करें क्या, कुछ ना कुछ तो करना होगा। तो नए व्यापार बनेंगे, नए रोजगार बनेंगे और नई सेवाएं जन्म लेंगी। तो ये हम यहां पर देखेंगे नए व्यापार, नए रोजगार और नई सेवाओं के बारे में। तो जंगलों पर वन विभाग का नियंत्रण स्थापित हो जाने से लोगों को बहुत नुकसान हुआ, उनको जंगल से विस्थापित होना पड़ा, उनको अपने परंपरागत तरीके छोड़ने पड़े। इस चक्कर में उनको नए व्यापार की तरफ, नए रोजगार की तरफ और नई सेवाओं की तरफ जाना पड़ा। जैसे आप देखें, कई समुदाय अपने परंपरागत पेशे छोड़कर वन उत्पादों का व्यापार करने लगे, मतलब कि एक व्यापार ये होने लगा। हालांकि ये व्यापार नया नहीं था, जमाने से ये व्यापार चला आ रहा था। उदाहरण के लिए 19वीं सदी के मध्य में ऊंची जगहों पर रहकर मैनियोक उगाने वाले ब्राजीली अमेजन के अमेजन के मुंदुरुकु समुदाय के लोग लोगों ने व्यापारियों को रबड़ की आपूर्ति के लिए जंगली रबड़ के वृक्षों से लैक्टस इकट्ठा करना स्टार्ट कर दिया। मतलब लैक्टस इकट्ठा करेंगे और फिर व्यापारियों को आपूर्ति करेंगे। तो ये क्या हो गया, एक नए प्रकार का व्यापार हो गया, नई प्रकार की सर्विस हो गई। कालांतर में वे व्यापार चौकियों की ओर नीचे उतर आए और पूरी तरह से क्या हो गए, व्यापारियों पर निर्भर हो गए। मतलब कि अगर आपकी रबड़ नहीं बिकेगी तो आपका जीवन यहाँ पर नहीं हो पाएगा। रबड़ कैसे इकट्ठी करते हैं, ऐसे ये कट लगाया, यहां से पेड़ से ये इकट्ठा हुआ, ये आदमी ने इकट्ठा लिया और नीचे क्या करेगा, व्यापारियों को बेचकर आ जाएगा। अगर आप हिंदुस्तान में देखें तो हिंदुस्तान में वन उत्पाद का व्यापार कोई नई बात नहीं थी। हमारे यहां पर तो वन उत्पाद का व्यापार पहले से होता रहा है। आदिवासी समुदाय उन वन उत्पादों को इकट्ठा करता था और बंजारे और दूसरे घुमंतु समुदायों के माध्यम से उसे एक जगह से दूसरी जगह पर बेचता था। उसने इकट्ठा किया, बंजारों को बेचा और बंजारों ने जगह जगह पर उस, उस वन उत्पादों को बेचना स्टार्ट किया। जैसे मसाले हो गए, सौंदर्य के प्रसाधन हो गए। उदाहरण के तौर पर आप देखें, हाथियों और दूसरों दूसरे सामान जैसी खालें, सींग, रेशम के कोए, हाथी दांत, बांस, मसाले, रेशे, घास, गोंद और राल, है ना, ये व्यापार के सबूत है कि इनका व्यापार हो रहा था। आप देखो ये हाथी के दांत ले लिए, बांस ले लिए, ये मसाले हो गए, है ना, ये खाल, सींग, है ना, रेशम की कोए, ये सब क्या हो गए, इन सब का क्या हो रहा था, व्यापार हो रहा था। आदिवासी समुदाय इकट्ठा करते थे, बंजारों की मदद से इनको जगह जगह पर फैलाया जा रहा था, इनको जगह जगह पर पहुंचाया जा रहा था, इनका व्यापार किया जा रहा था। अंग्रेजों के आने के बाद व्यापार भी पूरी तरीके से किसके नियंत्रण में चला गया, सरकारी नियंत्रण में या ब्रिटिश कंपनी के नियंत्रण में चला जाता है। ब्रिटिश सरकार ने कई बड़ी यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों को विशेष इलाकों में वन उत्पादों का व्यापार करने की इजारेदारी सौंपी। अब इजारेदारी क्या कहलाती है, तो इजारेदारी को देखेंगे एक तरह से पंचवर्षीय ठेके की व्यवस्था जिसमें सबसे अधिक बोली लगाने वालों को ठेके पर तय अवधि के लिए भूमि देते हैं ना, तो वो इजारेदारी कहला गई कि उसको भाई चार पांच साल के लिए जो भी दे दिया तो उसके लिए हम इजारेदारी की व्यवस्था कर दी। वो अब चार पांच साल के लिए उस जमीन पर खेती करेगा, उसकी बोली लग गई है भाई, वो हर साल इतना पे करता रहेगा। तो इसका प्रभाव क्या हुआ, आप देखेंगे शिकार करने और पशुओं को चराने की बंदिशें लगा दी गई, चूंकि कंपनियां गई व्यापार करेंगी तो शिकार नहीं हो पाएगा, जानवरों को चरा नहीं पाएंगे।
मद्रास प्रेसिडेंसी के कोर, कोरावा, कराचा व येरुकुला जैसे अनेक चरवाहे और घुमंतु समुदाय अपनी जीविका से हाथ धो बैठे। मतलब इन समुदायों को अब वहां जंगल में अपने जानवर चराने की परमिशन नहीं थी। अब अगर ये मजबूरी में चोरी से ऐसा कर रहे हैं तो ऐसे कबीलों को क्या कहते हैं, अपराधी कबीला कहा जा रहा था। नोमड एवं चारावाह समुदाय है ना, नोमड एवं चरवाहा समुदाय के लोगों को अपराधी कबीला कहा जाता था, जिन्हें लकड़ी चुराते हुए पकड़ा जाता था। वन प्रबंधन द्वारा लाए गए बदलावों के कारण नोमड एवं चरवाहा समुदाय लकड़ी काटने, अपने पशुओं को चराने, कंदमूल एकत्रित करने, शिकार एवं मछली पकड़ने से वंचित हो गए और वह मजबूरी में ये काम चोरी से करने लगे। जब पकड़े जाएं तो उनको अपराधी कबीले कहने लगे। ये सरकार की निगरानी में फैक्ट्रियों, खदानों व बागानों में काम करने के लिए मजबूर हो गए कि भाई इनको अपराधी कह दिया, या तो जेल में डाल देंगे या सजा देंगे, तो मजबूरी में इनको फैक्ट्री, कारखानों या बागानों में काम करने के लिए मजबूर किया गया। काम के क्या नए अवसर आए, जैसे आप देखें आसाम के चाय बागानों में काम करने के लिए झारखंड के संथाल और, और उरांव और छत्तीसगढ़ के गोंड आदिवासी मर्द और औरत दोनों को वहां पर भर्ती करवाया गया। ये क्या करेंगे, बागान में चाय की पत्ती तोड़ने का काम करेंगे, बागान को व्यवस्थित रखने का काम करेंगे। उनकी मजदूरी बहुत कम थी और कार्य परिस्थितियां उतनी ही खराब थी। उन्हें अनेक गांवों से उठाकर भर्ती तो करा लिया गया, लेकिन वापसी उनकी आसान नहीं थी, क्योंकि वो चार दीवारी में कैद थे, उनको वहां से निकलने की परमिशन नहीं थी। इसका मतलब यह था कि उनके जीवन में हमेशा सुधार ही हुआ है, ऐसा इसका मतलब नहीं था। हमेशा सुधार हो बिल्कुल ऐसा नहीं है कि भाई जो काम के नए अवसर आए हैं, रोजगार आए हैं, नई सेवाएं आई हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि उनके जीवन में हमेशा सुधार हो। कईयों के जीवन को गर्त में डाला गया, नर्क बना दिया गया। जो यहां फंस गए वो तो उनकी आजादी चली गई, वो तो बड़े परेशान होना स्टार्ट हो गए, तो उनके जीवन में सुधार जैसी चीजें आप यहां पर नहीं देख पाएंगे। पुतुमायो में रबड़ की निकासी का एक उदाहरण आप देखें। दुनिया भर में बागानों में काम की स्थितियां भयावह थी, मतलब बहुत कठिन थी, बहुत वहां पर दुर्गम स्थिति थी। अमेजन के पुतुमायो क्षेत्र में पेरुवियन रबड़ कंपनी ब्रिटिश व पेरुवियन साझे में, मतलब एक बनाई गई उनके समझौते से, उसके द्वारा रबड़ की निकासी हुई। तो कहे जाने वाले स्थानीय इंडियनों को बेगारी पर निर्भर कर दिया। बेगारी मतलब क्या हो गया, आपको बताया भी था कई बार। बेगारी का मतलब होता है कि आपको बिना पारिश्रमिक के, मतलब आपको बिना वेतन के काम करवाना, बिना पैसे के काम करवाना, दिन भर काम किया मिला कुछ नहीं, तो ये कहलाता है, इसको कहते हैं बेगारी। बेगारी करने के लिए मजबूर हो गए, निर्भर हो गए। 1900 से 1912 के बीच पुतुमायो में 4000 टन रबड़ का उत्पादन हुआ और इसी दौरान इंडियन आबादी में यंत्रणा मतलब टॉर्चर करना, रोगों और पलायन के चलते 30,000 की गिरावट आई। रबड़ कंपनी के एक वेतन भोगी ने वर्णन किया कि रबड़ का संग्रह कैसे किया जाता है।
मैनेजर ने सैकड़ों इंडियनों को, मतलब जो वहां के स्थानीय लोग हैं, उनको स्टेशन पर उपस्थित होने का निर्देश दिया। अब देखो अब क्या कांड होगा। उसने अपनी कार्बाइन और उसने अपनी कार्बाइन और छुरा पकड़ा और इन बेबस इंडियनों का कत्लेआम शुरू कर दिया। थोड़ी ही देर में बच्चों, महिलाओं और पुरुषों की डेढ़ सौ लाशें, एक सौ पचास लाशें जमीन पर बिछ जाती हैं, जमीन ढक जाती है इन लाशों से। खून से नहाए हुए दया की भीख मांगते हुए जिंदा बचे लोगों को मुर्दों के ढेर के साथ जिंदा जला दिया गया। और मैनेजर चिल्लाया, मैं उन सभी इंडियनों को खत्म कर देना चाहता हूं जो रबड़ लाने के लिए दिए गए मेरे आदेश का पालन नहीं करते। तो आप समझ सकते हैं, इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि बागानों में क्या स्थिति होती होगी मजदूरों की, उनके साथ कैसी घटनाएं घट रही होंगी, कितनी भयावह स्थिति आपको यहां पर देखने को मिल रही होगी। अब देखो, वनों के अंदर जब नियम लगा दिए, मतलब कि जब कानून आ गए और वहां से वन समुदायों को विस्थापित कर दिया, मतलब ना तो खेती हो सकती है जो घुमंतु खेती थी, ना ही आप जंगलों में किसी प्रकार के जानवर चरा सकते हैं। तो वन समुदाय करेगा क्या? तो अब आपके सामने आएंगे वन विद्रोह। तो वही हम देखने वाले हैं इसमें, वन विद्रोह। वन विद्रोह का मतलब जो जंगलों में होने वाली खिलाफत है, जंगलों में होने वाली जो बगावत है, उसको आप विद्रोह कहेंगे। तो वन मतलब जंगल, और ये विद्रोह का जो कॉन्सेप्ट आया यहां पर, हम देखें यहां पर कि विद्रोह का मतलब क्या हो गया। विद्रोह का मतलब हो जाता है बगावत या आज्ञाकारिता या आदेश का इंकार। यह एक स्थापित प्राधिकरण के आदेश के खिलाफ खुले प्रतिरोध को संदर्भित करता है। विद्रोही या बागी वह व्यक्ति होता है जो विद्रोही, विद्रोह या विद्रोही गतिविधियों में शामिल होता है। कोई विद्रोह किसी उत्पीड़न की स्थिति और अस्वीकृता की स्थिति, मतलब जब अस्वीकृति हो जाएगी कि हम आपकी बात नहीं मानेंगे, तभी अस्वीकृति की भावना के से उत्पन्न होता है। हिंदुस्तान और दुनिया भर में वन्य समुदायों ने अपने ऊपर थोपे गए बदलावों के खिलाफ बगावत कर दी थी, यहां पर बगावत होने लगी थी। अब देखिए, अंग्रेजों के खिलाफ उभरे आंदोलनों के जो नायक हैं, आप संथाल परगना में देखेंगे तो आप पाएंगे सीधू और कानू नाम के दो आदिवासी समुदाय से या वन समुदाय के दो व्यक्ति हैं जिनने संथाल परगना के अंदर वन समुदायों के विद्रोह का नेतृत्व किया था। छोटा नागपुर में बिरसा मुंडा आपको मिलेंगे और आंध्र प्रदेश में आप अल्लूरी सीताराम राजू को पाएंगे। ये महान व्यक्तित्व हैं आदिवासी या वन समुदायों के, जिनके द्वारा विद्रोह किया गया, अंग्रेजों के खिलाफ प्रतिरोध लिया, प्रतिरोध किया गया, विद्रोह कर रहे हैं कि भाई हम आपकी बात नहीं मानेंगे। जब ये विद्रोह कर रहे हैं तो हम कोशिश करते हैं कि हम देखेंगे आप किसी एक जंगल वाले इलाके में चलते हैं और वहां के लोगों के बारे में जानते हैं। तो वैसे ही आता है बस्तर के लोग। बस्तर क्या हो गया? बस्तर आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और महाराष्ट्र की सीमाओं से लगा हुआ एक छत्तीसगढ़ के अंतर्गत स्थापित एक इलाका है, या छत्तीसगढ़ के अंदर स्थित एक एरिया है।
मतलब कि छत्तीसगढ़ ये हो गया और ये वाला इलाका जो है ये क्या है आपका बस्तर है। महाराष्ट्र, ये आंध्र प्रदेश था पहले पूरा, अब तेलंगाना हो गया है, और उड़ीसा है ना, महाराष्ट्र, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश से लगा हुआ एक इलाका जिसको आप बस्तर कहते हैं। वर्तमान में ये किससे टच हो गया है, अब तेलंगाना के साथ भी टच हो गया है। बस्तर का केंद्रीय भाग कैसा है, पठारी। पठारी मतलब कैसा हो गया, उठा तो हुआ होगा लेकिन ऐसा फ्लैट देखने को मिलेगा। और पहाड़ कैसा हो जाता है, ऐसा कोना टाइप को देखने को मिलेगा। जब ये कोना खत्म हो जाएगा, है ना, जब ये कोना नहीं होगा और उसकी जगह क्या होगा, ऐसा हो जाएगा, इसको कहते हैं पठारी भाग। ठीक, तो ये पठारी क्षेत्र में आपको देखने को मिलेगा इसका केंद्रीय भाग। बस्तर के पठार के उत्तर में आप पाएंगे, इसके उत्तर में क्या पाएंगे कि छत्तीसगढ़ का मैदान है, मतलब कहां पर, यहां पर छत्तीसगढ़ का मैदान आप देखेंगे। और इसके दक्षिण में गोदावरी का मैदान आप देखेंगे, मतलब कि इसके दक्षिण में हम गए, मतलब कि नीचे की तरफ जाएंगे तो यहां पर क्या मिलेगा, ये वाला इलाका क्या हो जाएगा, गोदावरी के मैदान वाला इलाका हो जाएगा। ये वाला इलाका क्या है, गोदावरी का मैदान है। एक नदी है जिसको कहते हैं आप इंद्रावती नदी के नाम से जानते हैं। ये इंद्रावती नदी क्या है, ये इंद्रावती नदी बस्तर के बस्तर को आर पार कर रही, कहां से, पूरब से पश्चिम में। ये बस्तर को आर पार कर रही है पूरब से पश्चिम में। कौन सी नदी हो गई, इंद्रावती नदी हो जाती है। ठीक, तो ये नाम याद रखने हैं क्योंकि आपसे पूछ सकते हैं, तो आपको इनके नाम याद रखने हैं कि बस्तर के पठार को पूरब से पश्चिम की ओर आर पार करने वाली नदी कौन सी है, इंद्रावती है। बस्तर में आदिवासी समुदाय जो था आप देखेंगे खास तौर से आपको मिलेगा मारिया, मुरिया, गोंड, धुरवा, भरता और हलवा। अलग अलग जबानें बोलने के बाद भी ये समुदाय अलग अलग जबान मतलब अलग अलग बोलियां बोलने के बाद भी इनके रीति रिवाज और विश्वास बहुत मिलते जुलते हैं, या एक ही रीति रिवाज और एक जैसे विश्वास आपको यहां पर देखने को मिलेंगे। बस्तर के जो लोग हैं वो जमीन को धरती मां कहते हैं और वो कहते हैं कि जो जमीन इनको मिली है वो धरती मां की देन है। इस कारण से प्रत्येक खेतीहर त्योहार पर, है ना, प्रत्येक खेतीहर त्योहार पर धरती को चढ़ावा चढ़ाते हैं, मतलब उसकी पूजा करते हैं। इसके अलावा ये लोग नदी, जंगलों, पहाड़ों, इन सब की आत्मा को भी बहुत सम्मान देते हैं, उनको भी उतना ही मानते हैं। क्योंकि हर गांव की अपनी एक सीमा है, अपनी एक चौहद्दी है, चौहद्दी को कहते हैं सीमा है, हर गांव को अपनी चौहद्दी पता होती है, इसलिए ये लोग इन सीमाओं के भीतर समस्त प्राकृतिक संपदाओं की देखभाल करते हैं, उनको संभालते हैं, उनको संजो कर रखते हैं। अगर कभी आपको किसी दूसरे गांव से कोई लकड़ी लेना पड़े या कोई दूसरी प्राकृतिक संपदा लेनी पड़े तो आपको मूल्य चुकाना पड़ेगा, दांड भरना पड़ेगा या मान देना पड़ेगा। इसको कहते हैं देवसारी दांड या मान। क्या होगा ये, यदि एक गांव के लोग दूसरे गांव के जंगल से थोड़ी लकड़ी लेना चाहते हैं तो इसके बदले में वे एक छोटा सा शुल्क अदा करते हैं, एक मूल्य चुकाते हैं, जिसे देवसारी दांड या मान कहा जाता है।
चौकीदार वो व्यक्ति होता है जो जंगलों की हिफाजत करता है। तो उस चौकीदार का जीवन यापन क्या चलेगा, उसको मिलेगा वेतन। वेतन कैसे मिलेगा? हर घर से थोड़ा थोड़ा अनाज उसको दिया जाएगा और उसके बदले में क्या करेगा वो साल भर उन जंगलों की चौकीदारी करता है। हर वर्ष एक बड़ी सभा का आयोजन होता है जिसमें लगभग आप देखें सभी परगनों के, मतलब परगना मतलब क्या, गांव के समूह है ना, तो यहां एक परगने के मतलब गांव के अलग अलग जो गांव का समूह है वहां के मुखिया जुटते हैं और जंगल सहित तमाम दूसरी और समस्याओं पर या अहम मुद्दों पर बात करते हैं और उनके लिए अपनी कार्य योजना तैयार करते हैं कि अब इस पर हम कैसे कार्य करेंगे। अब बात आती है कि जो जंगल में रहने वाले लोग हैं उनके अंदर क्या भय था। हमने देखा कि बस्तर के अंदर हमने जंगल देख लिए, वहां के आदिवासी समुदाय देख लिए, रीति रिवाज के बारे में थोड़ा सा जाना और उनके अंदर क्या भय था। तो जो जंगल का आरक्षण हुआ था इससे भय पैदा होता है। औपनिवेशिक सरकार ने 1905 में जब जंगल के दो तिहाई हिस्से को आरक्षित करने का कहा या इसका फैसला लिया, मतलब कितना, दो तिहाई, मतलब कि अगर कोई 100 बीघा जमीन होगी या हम मान लें जंगल पूरा 100% है, इसको दो तिहाई कर देंगे तो लगभग आप देखेंगे 66.6 के आसपास ऐसा कुछ आपको देखने को मिलेगा। तो ये इतना क्या कर रहे हैं, इतने जंगल को क्या कर रहे हैं कि उसको आरक्षित कर रहे हैं कि उस पर और दूसरे लोग प्रवेश नहीं कर पाएंगे। इस पर क्या होगा, घुमंतु खेती को रोकने और शिकार व वन उत्पादों के संग्रह पर पाबंदी लगाने से बस्तर के लोग बहुत परेशान थे। वनग्राम क्या कहलाते हैं, मतलब कुछ लोगों को यह अनुमति दी गई थी। कैसी अनुमति दी गई थी कि आप जंगल में रह सकते हैं। तो कुछ गांवों को आरक्षित वनों में इस शर्त पर रहने के लिए कहा गया था कि वन विभाग के लिए पेड़ों की कटाई और ढुलाई के लिए, ढुलाई का काम क्या करेंगे, मुफ्त करेंगे और जंगल को आग से बचाए रखेंगे। बाद में इन्हीं गांवों को क्या कहा गया, वन ग्राम कहा जाता है। तो वन ग्राम का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा आपको कि वन ग्राम क्या है, कुछ लोगों को वहां पर बेगारी करने के लिए रखा, बेगारी ही कह देंगे वहां पर कि भाई वनों के लिए पेड़ काटें और ढुलाई का काम फ्री में करें तो फिर आपको हम यहां पर रहने की अनुमति देंगे और आप क्या बन जाएंगे, आप वन ग्राम कहलाएंगे। बाकी के जो लोग थे या बाकी के जो गांव हैं उनको बगैर किसी सूचना के, बिना किसी मुआवजे के वहां से हटा दिया गया। बेगार क्या कहलाता है, इन लोगों को बेगारी करने पर मजबूर होना पड़ा क्योंकि मूल्य चुकाए बिना श्रम कराने की जो प्रथा है उसको बेगार कहते हैं। इस पर बेगार श्रमिकों की इच्छा के बिना काम करवाना भी शामिल होता है। अब जो वन ग्रामों के अंदर लोग थे या जो बाहर आए थे उनको बेगारी करनी पड़ रही। क्या है, लगान बढ़ा दिए गए और चीजों की निरंतर मांग थी और इनके बदले में इनको क्या करना पड़ा, इनको बेगारी करनी पड़ रही थी, मुफ्त में काम करना पड़ रहा था। मतलब आप बेगारी करेंगे तो आप उतनी आमदनी नहीं कर पाएंगे कि लगान चुका पाए, तो आप परेशान होंगे। और उसी समय आ गया अकाल का दौर। अकाल आ जाता है तो इससे लोग और परेशान हो जाते हैं। पहले 1899 से 1900 में, फिर 1907 से लेकर 1908 तक ये अकाल का दौर आता है। और इसी के साथ क्या आ गया, आपका वन आरक्षण आ गया। तो इसने क्या किया, चिंगारी का काम किया और लोग क्या हो जाते हैं, भड़क उठते हैं।
ज्यादा परेशान होंगे, ज्यादा डर होंगे तो व्यक्ति डर निकालेगा, परेशानी को दूर करेगा। तो परेशानी के बाद क्या हुआ, लोगों ने बाजारों में त्योहारों के मौकों पर जहां भी कई गांव के मुखिया और पुजारी इकट्ठा होते थे वहां जमा होकर इन मुद्दों पर चर्चा करना प्रारंभ कर दिया। कैसा चर्चा कि भाई अब क्या होगा हमारा, कैसे होगा, ऐसी चर्चाएं करना प्रारंभ कर दिया। कांगेर वनों के धुरवा समुदाय के जो लोग हैं इनने सबसे पहले विद्रोह किया। क्यों किया? क्योंकि ये सबसे आगे क्यों आए? क्योंकि इनके यहाँ आरक्षण जो था वो सबसे पहले यही लगाया गया था। वो आरक्षण क्या था? वनों का आरक्षण था। तो इस इन इन जो नेतृत्व हो रहे थे या जो विद्रोह हो रहे थे, इनमें एक व्यक्ति आगे आए जिसको कहते हैं गुंडाधूर। गुंडाधूर नेथानार गांव के रहने वाले थे और आंदोलन में इनको एक अहम शख्सियत माना गया था। ये आंदोलन के दौरान ये अहम शख्सियत हुआ करते थे। हालांकि आंदोलन पूरे गांव के लोगों के द्वारा मिलकर किया, किया गया था, लेकिन गुंडाधूर क्या हो जाते हैं, एक अहम शख्सियत बन जाते हैं। उनके द्वारा ये आंदोलन में बढ़ चढ़कर नेतृत्व किया गया था। गांव में अंग्रेजों के खिलाफ बगावत का संदेश गुंडाधूर के द्वारा जगह जगह पहुंचाया। संदेश पहुंचाने के लिए वो आम की टहनियों का, मिट्टी के ढेले का, मिर्च और तीर का उपयोग करते थे। इससे क्या हुआ कि भाई वो जो अंग्रेजों के खिलाफ बगावत का संदेश है जगह जगह पहुंच गया। और इसमें हर एक गांव ने बगावत के खर्च में कुछ ना कुछ योगदान दिया। बगावत हुई, बगावत हुई तो बाजारों को लूटा गया, अफसरों और व्यापारियों को लूटा गया, उनके घरों पर डाका डाला गया या उनके घरों को लूटा गया, स्कूल और पुलिस थानों को लूटा गया और जलाया गया। अनाज का पुनर्वितरण किया गया, जिसको अनाज जो कब्जे में आया उसको दोबारा से बांटा गया, उसको दोबारा से पुनर्वितरित किया गया। जिन पर हमले हुए उनमें से ज्यादातर लोग औपनिवेशिक राज और इसके दमनकारी कानूनों से किसी ना किसी तरह जुड़े थे, है ना। मतलब किसको टारगेट किया? जो औपनिवेशिक शासन से या उनके कानूनों से जुड़े हैं उनको ही टारगेट किया गया। इस घटनाओं के एक चश्मदीद गवाह मिशनरी विलियम वार्ड ने लिखा कि पुलिस वालों, व्यापारियों और जंगलों के अर्धदरियों, स्कूल मास्टरों और प्रवासियों का हुजूम चारों तरफ से जगदलपुर में चला आ रहा था, जगदलपुर में प्रवेश करते जा रहा था। अंग्रेजों की प्रतिक्रिया क्या आई? तो अंग्रेजों ने इस बगावत को कुचलने के लिए सैनिक भेजे, सैनिकों का उपयोग करते हैं। लेकिन जब ये सैनिक भेजे गए उस दौरान आप देखेंगे कि आदिवासी नेता बातचीत करना चाहते थे, लेकिन हुआ क्या, अंग्रेजी फौज ने उनके तंबुओं को घेर लिया और उन पर गोलियां चला दी। बगावत में शरीक लोगों को कोड़े मारे गए और उन पर कोड़े बरसाते हुए उन्हें गांव-गांव घुमाया गया ताकि लोग देख लें और उनके मन में दोबारा से डर स्थापित हो जाए तो वो अंग्रेजों के खिलाफ बगावत ना करें, डर बैठ जाएगा तो लोग बगावत नहीं करेंगे। तो इससे क्या हुआ, इस डर के माहौल में लोग गांव खाली कर कर चले गए। लोग कहां भाग जाते हैं? जंगलों की तरफ भाग जाते हैं, जंगलों की तरफ चले जाते हैं। अंग्रेजों को नियंत्रण पाने में तीन महीने लग जाते हैं, फरवरी से मई का समय लग जाता है। लेकिन इस पर विद्रोहियों की बड़ी जीत हो जाती है। क्या हो जाती है कि आरक्षण का कुछ काम जो है वो कुछ समय के लिए स्थगित कर दिया गया।
और जो आरक्षित क्षेत्र था 1910 से पहले, मतलब योजना क्या थी कि दो तिहाई करेंगे, अब क्या कर दिया गया, उसको दो तिहाई से और आधा कर दिया गया। लगभग लगभग आप एक तिहाई के आसपास इसको देखेंगे कि लगभग इतना यहां पर उसको कर दिया गया, दो तिहाई से इसको और आधा कर दिया गया कि अब उतने पर ही हम आरक्षण का काम करेंगे, बाकी सिर्फ हमारा क्या रहेगा, फ्री रहेगा या ओपन रहेगा। बस्तर के जंगलों और लोगों की जो कहानी है वो केवल अंग्रेजों तक नहीं है, वो खत्म नहीं होती, आजादी के बाद भी चलती है। कैसे चलती है आप देखें, लोगों को जंगलों से बाहर रखने और जंगलों को औद्योगिक उपयोग के लिए, है ना, आरक्षित नीति बनाए रखने या आरक्षित नीति कायम रही, है ना, आरक्षण की जो नीति है वो कायम रही। आप एक उदाहरण देखें, 1970 के दशक में विश्व बैंक एक प्रस्ताव देता है, कागज उद्योग को लेकर देता है कि कागज उद्योग में लुगदी लगती है, तो आप बोले लुगदी को तैयार करिए। ये लुगदी कैसे तैयार होती है? पेड़ से तैयार होती है, इसके लिए पेड़ को काटना पड़ेगा। तो कितने पेड़ काटे जा रहे हैं? बोले 4600 हेक्टेयर प्राकृतिक साल के वनों की जगह आप देवदार के पेड़ लगाए जाएं, है ना, तो इससे क्या होगा कि भाई कागज उद्योग को बल मिलेगा। लेकिन स्थानीय पर्यावरणविदों के विद्रोह के फलस्वरूप इस परियोजना पर रोक लगा दी गई। उन्होंने बड़ा विद्रोह किया कि ये सही नहीं है, पर जब तक वो पड़े बड़े होंगे बहुत समय लग जाएगा, तो फिर उनका विरोध हुआ, तो इसके कारण से इस योजना को वहीं छोड़ दिया गया या स्थगित कर दिया गया। अब चलते हैं हम जावा की तरफ कि जावा के जंगलों में क्या बदलाव हुए हैं, है ना, जावा में क्या हो रहा था या कैसे बदलाव हमें वहां पर देखने को आए। तो जावा में आप जाते हैं तो जावा को देखेंगे तो ये आजकल इंडोनेशिया का एक द्वीप है और चावल उत्पादन के लिए जाना जाता है। लेकिन अगर आप पुराने जमाने में देखेंगे या पिछले कुछ समय पहले की बात करेंगे तो पिछले समय में ये एक आरक्षित, मतलब एक घने जंगल के रूप में वन आच्छादित वन आच्छादित के इलाके के रूप में आप इसको पाएंगे। यहां पर डचों ने वन प्रबंधन की शुरुआत की थी, क्योंकि जावा जो है वो डचों का उपनिवेश था और वन प्रबंधन की शुरुआत इसलिए की थी कि उनको लकड़ी चाहिए थी जहाज निर्माण के लिए, इस कारण से यहां पर वन प्रबंधन की शुरुआत होती है। इंडोनेशिया एक डच उपनिवेश था। भारत और इंडोनेशिया के वन कानूनों में आपको कई प्रकार की समानताएं देखने को मिलेंगी। जैसे हमारे यहां पर भी जंगल से लकड़ी ना ले पाना, वैसे इंडोनेशिया में भी है। हमारे यहां पर जंगल में जानवर ना चरा पाना, वैसे यहां भी है। हमारे यहां पर जंगलों को आरक्षित कर देना, वैसा व्यवस्था आपको यहां पर भी देखने को मिलेगी। तो हमारे और इंडोनेशिया के वन कानूनों में कई समानताएं आप पाएंगे। 1600 में जावा की अनुमानित आबादी 34 लाख हुआ करती थी, है ना। हालांकि उपजाऊ मैदानों में भी ढेर सारे गांव थे, लेकिन पहाड़ों में भी घुमंतु खेती करने वाले अनेक समुदाय रहा करते थे। जंगलों को साफ करके खेती करते थे, फिर आगे बढ़ जाते थे, फिर नए जंगल को साफ करेंगे और खेती करेंगे। अब आते हैं जावा के लकड़हारों पर। लकड़हारे क्या कहलाते हैं? लकड़हारे मतलब कि जो लकड़ी को काटने वाले लोग होते हैं वो लकड़हारे। तो अब इनका इंपॉर्टेंस क्या है, है ना, इनका महत्व क्या होगा लकड़हारों का? दुनिया में हर एक व्यक्ति का अपना एक महत्व होता है, बिना महत्व के कोई व्यक्ति भेजा ही नहीं गया है भगवान के द्वारा, है ना। तो आप ये मान के चलना दुनिया में कोई भी चीज है तो सबका अपना एक महत्व है, जिसका महत्व आपको दिखता है उसको आप पकड़ लेते हैं, जिसका नहीं दिखता उसको आप बेकार समझ लेते हैं। तो ऐसे ही जो लकड़हारे हैं इनका भी अपना एक महत्व हुआ करता था।
लकड़हारे मतलब कि जो लकड़ी काटने में जिनको महारत हासिल होता है, लकड़ी काटने की स्किल या उनकी तकनीकी बहुत अच्छी होती है, ऐसे लोग जो लकड़ी काटने का हमेशा काम करते हैं उनको हम लकड़हारे कहते हैं। तो बात करेंगे जावा में एक समुदाय है जिसको कहा जाता है कलांग समुदाय। कलांग समुदाय के लोग कुशल लकड़हारे और घुमंतु किसान थे। जैसे ही घुमंतु किसान वाली बात आ गई, इसका मतलब क्या हो गया कि ये लोग घूम घूम कर खेती कर रहे हैं। मतलब कौन सी खेती कर रहे हैं? झूम खेती कर रहे हैं। जब ये झूम खेती या घुमंतु खेती करेंगे तो ये बार बार जंगल को काटेंगे, मतलब कि इनकी जब जंगल काटने की जो कला है, पेड़ काटने की जो कला है, वो बहुत ज्यादा अच्छी हो गई होगी। इस कारण से इनको कुशल लकड़हारा कहा गया है। किनको कहा गया है? कलांग समुदाय के लोगों को कहा गया है। इनका महत्व क्या है? तो इनके महत्व को आप ऐसे समझेंगे यहां पर कैसे कि आप जब देखें 1755 में जब जावा की माताराम रियासत को बांटा गया है ना, माताराम रियासत दो हिस्सों में बंट जाती है, रियासत का बंटवारा होता है, तो उस माताराम रियासत में 6000 कलांग परिवार रहा करती थी। 6000 कलांग परिवार रहा करते थे। इन कलांग परिवारों को दो अलग अलग हिस्सों में बांट दिया गया। कैसे? मतलब बराबर बराबर कर दिया गया कि 3000 एक रियासत में चले जाएंगे और 3000 दूसरी रियासत के अंदर चले जाएंगे। ऐसा क्यों कहा किया गया या ऐसा बंटवारा क्यों हुआ, तो इसके पीछे जानने की बात करते हैं। तो देखते हैं कि ऐसा क्यों किया गया। जैसे हमने सवाल किया तो जवाब आया कि इनका कौशल, किस चीज का कौशल? लकड़ी काटने का जो इनका कौशल है, उस कौशल के कारण ये क्या करेंगे, सागौन के पेड़ काटेंगे और इन सागौन के पेड़ से राजा का महल बन पाएगा। अगर किसी राजा को ये कलांग समुदाय के लोग नहीं मिलते हैं तो महल के लिए लकड़ियां किनसे कटवाएगा? क्योंकि लकड़ी काटना अपने आप में एक कला है, हर व्यक्ति से लकड़ी नहीं कट सकती। आप लोग भी होंगे तो सबने कुल्हाड़ी नहीं चलाई, देखी जरूर होगी, लेकिन पेड़ काटना अपने आप में एक टेक्निक का काम है। कैसे भाई, पेड़ कैसे काट रहे हैं आप, कैसे कुल्हाड़ी चला रहे हैं। ऐसे कई बार क्या होता है ना, जैसे आप कालिदास का किस्सा सुनते होंगे तो आपने सुना होगा कालिदास जिस डगाल पर बैठे थे उसी को सामने से काट रहे थे, मतलब डगाल गिरेगी आप साथ में गिर जाएंगे। बड़े पेड़ कैसे काटना है, कुल्हाड़ी, कुल्हाड़ी का एंगल कैसे रखना है, आप कुल्हाड़ी को कैसे चलाएंगे, ये सारी बातें बहुत जरूरी। कई बार क्या होता है, आप चलाएंगे, आपने खड़ी चला दी, तिरछी नहीं चलाई तो पलट कर कई बार उचक जाती है, हाथ से अगर छूट गई तो आपके पैर में लग सकती है, आपको लग सकती है। तो ये सारी चीजें क्या है, कलाएं हैं। और ये इस कला में निपुण लोग कौन थे, कलांग समुदाय के लोग निपुण हुआ करते थे। इसी कारण से इस समुदाय का यहां पर बंटवारा किया गया था। डचों ने भी क्या हुआ, जब 18वीं सदी में वनों पर नियंत्रण स्थापित किया तो जैसे ही नियंत्रण स्थापित करना उन्होंने प्रारंभ किया तो वो लोग भी चाहते थे कि कंगाल उनके लिए काम करें, है ना, कंगाल समुदाय के लोग उनके लिए काम करें ताकि वो ज्यादा जंगल काट के दें और हम लकड़ी से ज्यादा जहाज तैयार करें और रेलवे के स्लीपरों को तैयार करें या दूसरे और साधनों में या उद्योगों के अंदर इसका उपयोग करें। लेकिन 1770 में कंगालों ने, कंगालों ने डच, एक डच किले पर हमला करके इसका प्रतिरोध किया, लेकिन इस विद्रोह को डचों के द्वारा आसानी से दबा दिया गया या कुचल दिया गया। तो आप कंगालों के महत्व को समझ सकते हैं कि जो माताराम रियासत है वहां भी देखा ये इनकी लकड़ी काटने की कला कैसी थी, और फिर डचों के समय भी देखा कि ये भी चाहते हैं कि आप हमारी मदद करो, हमारे लिए काम करो, लेकिन इनने विरोध कर दिया था।
अब बात आती है डच वैज्ञानिक वानिकी की बात करते हैं, डच साइंटिफिक फॉरेस्ट्री के बारे में बात करते हैं। तो जावा में जब वन कानून लगे तो लोगों के साथ साथ इलाकों पर भी उन्होंने नियंत्रण स्थापित करने के लिए ये वन कानून लगाए थे, ताकि उस इलाके पर भी नियंत्रण आ जाए और उन लोगों पर भी नियंत्रण आ जाए जो जंगलों में रह रहे हैं, उनको हम अपने हिसाब से चलाएंगे। क्यों होगा? क्योंकि अब आप जंगलों में ग्रामीणों पर, ग्रामीणों की जंगलों तक पहुंच पर आप रोक लगाएंगे, बंदिश लगा देंगे, वो जा नहीं पाएंगे। ये नए कानून क्यों आ रहे थे? नाव या घर बनाने, है ना, ये अंग्रेज तो क्या, ये डच तो क्या कर रहे थे कि जहाज के लिए, लेकिन जो छोटे लोग थे या जो आ, आ, वन समुदाय के लोग थे उनके लिए क्या कहा गया? नाव या घर बनाने जैसे खास उद्देश्यों के लिए सिर्फ चुने हुए जंगलों से ही लकड़ी काटी जा सकती थी, है ना, और वह भी कड़ी निगरानी में। आप ऐसा नहीं कि आप गए और आपने काट के चार पांच पेड़ रख दिए, ऐसा नहीं, सिर्फ निगरानी में आप काट सकते थे। अगर ग्रामीण ने इनकी बात नहीं मानी तो ग्रामीणों को क्या करेंगे? दंडित करेंगे। कब करेंगे? अगर वो मवेशी चराते पकड़े गए, सड़क पर घोड़ा गाड़ी दौड़ाते मिल गए, या जानवरों पर चढ़कर आने जाने में सड़क का उनने प्रयोग कर लिया, तो उनको दंडित किया जाएगा, उनको मारा जाएगा, पीटा जाएगा, सजा दी जाएगी। भारत की तरह यहां पर भी वन प्रबंधन करने की आवश्यकता पैदा हो गई। आवश्यकता के पीछे कारण यह है कि जहाज और रेल लाइनों का निर्माण, इनके निर्माण के लिए जंगलों की आवश्यकता है और उन जंगलों का प्रबंधन करना पड़ेगा, तब आपको वो कीमती इमारती और टिकाऊ लकड़ी मिल पाएगी, है ना। अठारह में अकेले जावा से ही दो लाख अस्सी हजार स्लीपरों का निर्यात किया, मतलब बनाकर निर्यात किया गया। तो ये स्लीपर बनाने के लिए और जहाज बनाने के लिए लकड़ी के लिए पेड़ काटे जा रहे हैं। इनको मजबूत, टिकाऊ और अच्छी लकड़ी चाहिए है, इसके लिए वहां पर इनको वन प्रबंधन की जरूरत है ताकि हम उसका सही तरीके से प्रबंधन करें, उस पर फिर कुछ पेड़ लगाएं और पुराने जंगलों को काटने का काम यहां पर करें। अब ये सारा कुछ करने के लिए आपको श्रम की आवश्यकता थी, आपको श्रम चाहिए है। तो श्रम क्यों चाहिए? पेड़ काटने, लट्ठों को ढोने और स्लीपर तैयार करने के लिए। अब इस श्रम की आपूर्ति कैसी करें? तो खेती की जमीनों पर आप लगान लगा दो। जब आप लगान लगा दोगे तो वो लगान चुका नहीं पाएगा, लगान चुकाने में उसको परेशानी होगी। तो आप क्या कहेंगे कि भाई हम लगान में माफ कर देंगे लेकिन हमारे लिए काम करो। तो क्या हुआ, कुछ गांवों को इस शर्त पर इससे मुक्त कर दिया कि वे सामूहिक रूप से पेड़ काटने और लकड़ी ढोने के लिए भैंसें उपलब्ध कराने का काम मुफ्त में करेंगे, तो हम आपको क्या करेंगे, लगान नहीं लेंगे। इस व्यवस्था को क्या कहा गया, ब्लेंडोंग डिएनस्टेन, है ना, ब्लेंडॉग डीएनस्टेन इस व्यवस्था कहलाई। तो इस व्यवस्था के तहत लोगों को लकड़ी ढोने के लिए भैंसें उपलब्ध कराना है और लकड़ी काटने का काम मुफ्त करना है। बाद में वन ग्रामवासियों को लगान माफी की बजाय थोड़ा बहुत मेहनताना तो दे दिया, दे, मतलब थोड़ी बहुत सैलरी देने लगे, मतलब डेली का मेहनताना दिया जाने लगा, लेकिन वन भूमि पर खेती करने के उनके अधिकार को सीमित कर दिया कि आप यहां पर खेती नहीं कर सकते हैं ज्यादा देर तक या ज्यादा समय तक आप यहां पर टिक कर नहीं रह सकते हैं। खेती के अधिकारों को यहां पर सीमित कर दिया गया।
अब आता है आपकी सामिन की चुनौती। एक व्यक्ति है सामिन, सुरो सुरोंतिको सामिन नाम के एक व्यक्ति है। ये क्या है, एक रान रानदुबला रानदुबलानतुंग करके एक जगह है, रानदुबलानतुंग गांव है, वहां के निवासी हैं। और वहां पर भी कौन से, सागौन के जंगलों के निवासी हैं। गांव क्या है, रानदुबलानतुंग है ना, रानदुबलानतुंग, याद रखना, इसको बोलने में समस्या नहीं आनी चाहिए, आप लिखकर उसको दो चार बार बोलकर जरूर देखना। तो इस सागौन के जंगलों में इस गांव में रहते हैं। तो सामिन ने क्या कर दिया, सामिन ने बोला कि भाई जब राज्य ने राज्य ने उसने राज्य के ऊपर एक सवाल खड़ा किया है ना, 1890 में उसने जंगलों पर राजकीय मालिकाने पर एक सवाल खड़ा किया। कैसा सवाल खड़ा करेगा, वो सवाल खड़ा करता है, अपने सवाल पर तर्क देता है कि हवा, पानी, जमीन, लकड़ी राज्य की बनाई हुई नहीं है तो उस राज्य का नियंत्रण क्यों होगा, उस राज्य का उस पर अधिकार नहीं होना चाहिए, ऐसा कहा गया। और ऐसे ही क्या हुआ, जल्दी ही क्या हो गया, ये उसका जो तर्क है वो धीरे धीरे फैल गया, एक व्यापक आंदोलन बन जाता है। उसमें उसके दामाद है ना और उसके घर वाले भी बहुत सक्रिय रूप से शामिल हुआ करते थे। 1907 तक 3000 परिवार उसकी विचारधारा को मानने लगे। इसी कारण से उनको क्या कहने लगे, सामिनवाद कहने लगे या सामिनवादी कहने लगे। डच जब जमीन का सर्वेक्षण करने आए तो कुछ सामिनवादियों ने अपनी जमीन पर लेटकर इसका विरोध किया, जबकि दूसरों ने लगान या जुर्माना ना भरकर बेगार करने से इनकार कर कर इसका विरोध करना स्टार्ट कर दिया। तो आप समझिए कि उसने अपना एक तर्क दिया और बहुत लॉजिकल तर्क दे दिया, उसको कनेक्ट कर दिया, लोग मानने लगे, बोले बना नहीं सकता राज्य, हवा नहीं बना सकता, पानी नहीं बना सकता, है ना, जमीन नहीं बना सकता, लकड़ी नहीं बना सकता, तो राज्य का तो होगा नहीं, और लोग इससे जुड़ना स्टार्ट कर गए। ये इलाका है, आप देखें ये इंडोनेशिया का इलाका है और हम सारी बातें कहां कर रहे हैं, जावा की बात कर रहे हैं, ये जावा है, है ना। तो ये आप देख पा रहे हैं जावा, सुमात्रा, जावा में जो बड़ा शहर है वो बाटविया कहलाता है। यहाँ पर ये लाल लाइन आप देख रहे हैं, ये रेलवे की डाली गई है, ये रेलवे की लाल, लाल लाइन है यहाँ पर। तो यहां पर ही सारे कांड हो रहे थे, जावा के अंदर ही ये सारे कांड किए जा रहे थे। यहां पर सामिन की चुनौती से, अब सामिन की चुनौती के बाद क्या हुआ कि भाई कुछ प्रतिक्रिया देनी पड़ेगी, कुछ तो करना पड़ेगा। तो United India, United East India Company के एक अफसर डार्क वान होजेनड्रॉप ने उपनिवेश कालीन जावा में कहा, क्या कहा, बाटविया के लोगों, बाटविया मतलब कहा, यहां पर कह रहे हैं है ना कि बाटविया के लोगों, बाटविया के लोगों चौंक पड़ो, आश्चर्य से सुनो, मुझे जो तुम्हें बताना है। हमारे बेड़े नष्ट हो चुके हैं, हमारा व्यापार मुरझा चुका है, हमारा नौकायान नष्ट हो चुका है, है ना, नष्ट होने वाला है। उत्तरी ताकतों से हम बेपनाह दौलत देकर जहाजों का निर्माण करवाते हैं, जहाज बनवाने के लिए लकड़ी और दूसरी सामग्री खरीदते हैं। और जावा में हम सामरिक और व्यापारिक संगठित दलों को, जिनकी जड़ें इस धरती में धसी हुई हैं, छोड़ते हैं।
हाँ, जावा के जंगलों में एक सम्मानजनक नौसेना के निर्माण की बहुत ही निर्माण को बहुत ही कम समय में संभव करने की पर्याप्त लकड़ी है। साथ ही जितनी जरूरत है उतने व्यापारिक जहाजों को बनाने के लिए भी है ना। इसके बावजूद जावा के जंगल में उतनी तेजी, इसके बावजूद जावा के जंगल उतनी तेजी से उगते हैं जितनी तेजी से उनको काटा जाता है। उचित प्रबंधन और अच्छी देखरेख के साथ ये स्रोत कभी भी खत्म नहीं होंगे, कभी खत्म होने वाले नहीं है, ऐसा कहा गया, ताकि जावा के लोग इनकी बात मानने लगे, ये सुन लें। तो ये प्रतिक्रिया कब देनी पड़ी? सामिन की चुनौती के बाद इनको मजबूरी में आकर ये प्रतिक्रिया यहां पर देनी पड़ी। अब देखते हैं युद्ध और वन विनाश के बारे में कि युद्ध क्या है और वन विनाश क्या होता है। वन विनाश का जो असर है, वन विनाश कब होगा? ये होगा पहले और दूसरे विश्व युद्ध में। तो इस पहले और दूसरे विश्व युद्ध में जंगलों पर गहरा असर पड़ता है। कैसा? भारत में तमाम चालू कार्य योजनाओं को स्थगित कर दी कर दिया गया है ना। स्थगित करके वन विभाग ने अंग्रेजों की जंगों को जंगी जरूरतों को पूरा करने के लिए बेतहाशा पेड़ काटे। बंदूक बनेगी है ना, रेलवे की पटरियां डलेंगी और जो भी जरूरतें हैं उनको पूरा करने के लिए इनने क्या किया कि बेतहाशा पेड़ काटे। एक नीति है जिसको कहते हैं भस्म कर भागो नीति। ये जावा पर जापानियों के कब्जे से ठीक पहले डचों के द्वारा अपनाई गई थी, है ना। जापानी अलग खेमे में थे, डच अलग खेमे में थे। जावा पर डचों का कब्जा था, सामने से जापान वाले आए तो उनने क्या किया कि जैसे ही जापानियों का कब्जा हुआ तो उनने क्या कहा कि भाई जितनी भी आरा मशीन है और सागौन के विशाल लट्ठों के ढेर थे उनमें आग लगा दी। आग लगाने के पीछे कारण क्या है? ताकि जापानियों के हाथ में ये लग ना पाए, जापानियों के हाथ में लग नहीं पाएगी तो वो इसका उपयोग नहीं कर पाएंगे, है ना। अब वो उपयोग नहीं कर पाएंगे तो जापानियों का जब कब्जा हुआ तो जापानियों ने वनवासियों को जंगल काटने के लिए मजबूर किया, बाध्य किया और अपने युद्ध उद्योग के लिए जंगलों का निर्मम, मतलब बहुत बुरी तरीके से जंगल कटवाए। बहुत सारे गांव वालों ने इस अवसर का लाभ उठाया। कैसा लाभ उठाया कि जंगल कट रहे हैं, इलाका बढ़ गया तो यहां पर क्या करने लगेंगे, खेत तैयार हो गया, तो अपने खेत का या अपनी खेती का विस्तार वो यहां पर कर लेते हैं। जंग के बाद इंडोनेशियाई वन सेवा के लिए इन जमीनों को दोबारा से वापस कर वापस हासिल कर पाना बड़ा मुश्किल था। क्यों मुश्किल था? क्योंकि हिंदुस्तान की तरह यहां भी खेती योग्य भूमि के प्रति लोगों की चाह बहुत अलग है, एकदम जमीन से जुड़ जाते हैं, है ना। तो जमीन को नियंत्रित करने तथा लोगों को उससे बाहर रखने की वन विभाग की जिद के जिद से लोगों में और वन विभाग के बीच में क्या हो गया, टकराव पैदा होना स्टार्ट हो जाता है, दोनों आपस में टकराने लगते हैं यहां पर। अब बात करते हैं वानिकी में आए नए बदलावों के बारे में कि क्या बदलाव वानिकी के अंतर्गत आते हैं। अब देखें 80 के दशक में एशिया और अफ्रीका की सरकारें ये समझ में समझने लगी या उनको यह समझ में आ गया कि वैज्ञानिक वानिकी और वन समुदायों को जंगलों से बाहर रखने की नीति के चलते बार बार टकराव होगा। मतलब आपने वैज्ञानिक वानिकी लगाई और इस वैज्ञानिक वानिकी के चलते आप वन समुदायों को बाहर रख रहे हैं तो सरकार में और वन समुदायों में टकराव हो रहा है, तो ये टकराव बार बार पैदा होगा। और दूसरी चीज ये समझ गए कि भाई आप ये टकराव की स्थिति में इमारती लकड़ी हासिल नहीं कर सकते, तो इमारती लकड़ी हासिल करने के लिए आपको क्या करना चाहिए, इमारती लकड़ी हासिल करने की बजाय आप क्या करें, संरक्षण पर ज्यादा ध्यान दें, उसको ज्यादा टारगेट करें ताकि क्या हो, हो सके, जन संरक्षण रहेगा तो भविष्य में हम उपयोग कर लेंगे। सरकार ने यह भी मान लिया कि इस लक्ष्य को हासिल करने के लिए अब हमें वन प्रदेशों में रहने वालों की मदद लेनी पड़ेगी, बिना उनकी मदद के हम ये संरक्षण का कार्य नहीं कर सकते हैं। आप देखेंगे कि मिजोरम से लेकर केरल तक हिंदुस्तान में हर कहीं घने जंगल सिर्फ इस कारण से हैं कि लोगों की आस्था जुड़ी हुई थी, क्योंकि ग्रामीणों ने सरना, देवरा कुडू, कान, राई इत्यादि नामों से इन्हें पवित्र बगीचा समझकर इनकी रक्षा की, इनको संरक्षित करके रखा हुआ था। कई सारे गांवों ने तो अब वन रक्षकों पर निर्भर रहने की बजाय अपने जंगलों की चौकसी अपने आप की, मतलब वन रक्षकों की जरूरत नहीं है, अपना चौकीदार बिठा लिया, उस चौकीदार को वेतन देंगे, हर गांव का व्यक्ति कुछ कुछ अनाज देगा, तो वो क्या करेगा भाई, अपने जंगलों को संरक्षित कर लेगा, है ना। और स्थानीय वन समुदाय और पर्यावरणविद अब ये समझने लगे कि अब वन प्रबंधन के वैकल्पिक तरीकों पर अब विचार करना पड़ेगा। तो ये बदलाव कुछ यहां पर आप जंगलों के अंदर देखेंगे कि ये सुरक्षित भी रखे गए और भविष्य में बदलाव के लिए भी ये लोग बात करना स्टार्ट कर देते हैं। तो हमारा यहां पर कंप्लीट Chapter रिवीजन हो जाता है संपूर्ण। आप देखिए और अपना ज्ञान बढ़ाइए, अपने अपने Chapter को और मजबूत कीजिए। मैग्नेट ब्रेन्स ने आपकी सुविधा के लिए, ताकि आप बहुत अच्छे से पढ़ सकें, आपकी समय की बर्बादी कम से कम हो, इसलिए अपनी एक वेबसाइट बनाई है magnet brains dot com के नाम से। वेबसाइट का उपयोग करने के लिए गूगल पर टाइप करेंगे magnet brains dot com. जैसे ही आप टाइप करेंगे तो बहुत सारे लिंक आ जाएंगी। पहले लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप वेबसाइट में प्रवेश कर जाएंगे। प्रवेश करेंगे तो यहां पर कोर्सेज में जाएंगे। कोर्सेज में जाते हैं तो आपको यहां पर देखना होगा कि भाई आप क्या देख रहे हैं, Hindi medium, English medium, spoken, NTSC, olympiad, CUET, है ना, आईआईटी जेई, जो भी आप कोर्स करना चाहते हैं वो कोर्स आप यहां से पिक कर सकते हैं। मान लीजिए कि आप हिंदी मीडियम देखने वाले हैं तो आप जाएंगे सीबीएसई के टू ट्वेल्व, यहां पर आप हिंदी मीडियम को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करते ही आपको आपकी क्लास सेलेक्ट करनी है, तो आप कक्षा नौवीं के विद्यार्थी हैं तो आपने क्लास नाइन सेलेक्ट की। क्लास नाइन सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने टीचर आ जाएंगे। जैसे ही टीचर आएंगे तो फिर अब आपको क्या करना है, जो भी सब्जेक्ट आपको देखना है उस सब्जेक्ट के नीचे ऐसे वॉच now बना हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही क्या हो जाएगा, वीडियो ऐसा आपका क्या हो जाएगा, ऐसे आपका एक प्लेलिस्ट आ जाएगी। अब इस प्लेलिस्ट में जिस भी Chapter में जाना है, ये आपके पूरे Chapter वाइज आ गई, जिस भी Chapter में जाना है वहां पर वॉच now लिखा हुआ है, इस वॉच now पर क्लिक करते ही क्या हो जाएगा, आपका ये वीडियो चल जाएगा। पूरा वीडियो देखने के बाद आप अगले वीडियो पर जाना चाहते हैं तो Next Video के बटन का उपयोग करें और आप अगले वीडियो पर चले जाएंगे।
Magnet Brains Hindi ने हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12वीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध कराया है। ये वीडियो प्राप्त करने के लिए आपको करना क्या है, आप Magnet Brains Hindi को सब्सक्राइब करें, जो भी वीडियोस आते हैं उनको लाइक करें, अपने दोस्तों में जमकर शेयर करें और कमेंट कर कर हमें भी बताएं कि वीडियोस कैसे लग रहे हैं। धन्यवाद।